Hello friends, welcome to my new channel Pretty explain. आज मैं explain करूंगी F4 बॉयज और फ्लावर्स का थाई वर्जन। ये एक थाई सीरीज है जो जापानीज ड्रामा F4 का थाई रीमेक है। इस ड्रामे का कई वर्जन पहले भी बन चुका है। फर्स्ट एपिसोड में हम देखते हैं गोरिया नाम की लड़की को, जो एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है। वो एथलीट scholarship की तरफ से इस स्कूल में पढ़ रही है। ये सिटी का सबसे बड़ा स्कूल है। इसमें लगभग सारे स्टूडेंट रिच फैमिली से है। गोरिया बहुत शांत स्वभाव की है। वो दूसरी लड़कियों की तरह शो ऑफ नहीं करती। वो जानती है कि उसे अपना फ्यूचर बनाने के लिए, अपनी फैमिली के सपनों को पूरा करने के लिए अच्छे से स्टडी करना होगा। वो बाकी चीजों में अपना टाइम वेस्ट नहीं करती। हम देखते हैं गोरिया क्लास के एक कोने में अकेले अपना होमवर्क कर रही है। उधर दूसरी गर्ल्स अपने मेकअप, लिपस्टिक, बाकी चीजों के बारे में डिस्कस कर रही थी। यहाँ ज्यादातर बच्चे रिच फैमिली से हैं जो हमेशा शो ऑफ करते रहते हैं और scholarship के बच्चे बहुत कम ही होते हैं, इसलिए गोरिया का यहाँ कोई फ्रेंड नहीं था। तभी हम देखते हैं गोरिया के डेस्क पर हाना नाम की लड़की आती है। हाना यूएस से अभी यहाँ शिफ्ट हुई है। वो भी एक न्यू स्टूडेंट है। वो गोरिया से पूछती है कि तुम अकेले क्यों बैठी हो, ना किसी से बात कर रही हो। गोरिया उसे बताती है, मैं बाकी स्टूडेंट की तरह रिच फैमिली से नहीं हूँ और तुम यहाँ देख ही सकती हो बाकी गर्ल्स किस चीज में लगी हुई है, कोई मेकअप में, कोई अपनी शॉपिंग के बारे में और कहाँ कहाँ घूमने जाएंगे, ये सब डिस्कस करते रहते हैं। इसलिए मैं अकेले ही यहाँ बैठी हूँ। अगर तुम्हें भी मुझसे प्रॉब्लम है तो तुम जा सकती हो, क्योंकि मैं एक बोरिंग गर्ल हूँ जिसके पास तुम्हें दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब हाना उसके सीट से उठ जाती है। गोरिया थोड़ी सैड हो जाती है। तभी हाना उसके पास वापस आ जाती है, क्योंकि हाना उसे छोड़कर नहीं गई थी, वो तो बस अपना लंच बॉक्स लेने गई थी। अब हाना उसके साथ अपना टिफिन शेयर करती है। वे दोनों फ्रेंड्स बन चुके थे। अब हाना उससे पूछती है, मैं यहाँ न्यू स्टूडेंट हूँ, क्या तुम मुझे इस स्कूल के बारे में कुछ बताओगी, क्योंकि मुझे बस उतना ही पता है जितना टीचर्स ने मुझे बताया है। अब गोरिया उसे बताती है कि ये स्कूल बाहर से जितना प्रोटेक्टिव दिखता है उतना ही अंदर से डेंजरस है। यहाँ जिस भी बच्चे को रेड कार्ड मिल जाता है, समझ लो उसके प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। कोई भी स्टूडेंट उसे किसी भी तरीके से बुली कर सकता है। यहाँ हुक्म F4 बॉयज का चलता है, जो वे कहते हैं वही सब करते हैं। हमें दिखाया जाता है कि एक स्टूडेंट को रेड कार्ड मिल चुका है। सारे स्टूडेंट उसे बहुत बुली करते हैं, लेकिन यहाँ इस चीज के कई रूल्स हैं कि ये सब इस तरीके से होना चाहिए कि दूसरों को लगे कि ये कोई एक्सीडेंट हो और इन चीजों का कोई एविडेंस, कोई वीडियो या फुटेज किसी के पास नहीं होना चाहिए। आगे उस टारगेट स्टूडेंट को पुराने स्टेडियम तक लाया जाता है, क्योंकि वहाँ कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं है। किसी को भी इन चीजों की फोटोज लेना मना है। आगे हम देखते हैं उस स्टूडेंट को स्टेडियम में बहुत टॉर्चर किया जाता है, क्योंकि वो F4 का टारगेट था। वो स्कूल की सच्चाई सबको बताने वाला था। थाइम उसे बहुत टॉर्चर करता है। कोई भी स्टूडेंट उस टारगेट स्टूडेंट का साथ नहीं देता। सब F4 के दीवाने होते हैं और तो और इन चीजों के बारे में टीचर्स, डायरेक्टर सब जानते हैं, लेकिन कोई भी उनके खिलाफ आवाज नहीं उठाता। किसी के भी अंदर F4 के अगेंस्ट बोलने की हिम्मत नहीं है और जो भी बोलता है वो उनका नेक्स्ट टारगेट बन जाता है।
गोरिया भी ये सब देखती है, वो भी इन चीजों से बहुत परेशान होती है, लेकिन वो किसी भी मुसीबत में नहीं पड़ना चाहती जब तक कि उसकी स्टडी ग्रेजुएशन कंप्लीट ना हो जाए। वो जल्द से जल्द अपनी पढ़ाई कंप्लीट करके इस डेंजरस जगह से निकलना चाहती है। वो अपना सारा गुस्सा स्कूल के टेरेस पर आकर निकालती है। वहाँ वो F4 के खिलाफ बहुत कुछ बोलती है क्योंकि वहाँ कोई भी नहीं होता है। अब जैसे गोरिया वहाँ से जाती है, हम देखते हैं कि वहाँ रैन सोया हुआ था। वो उसकी बातें सुन चुका था, लेकिन वो F4 के मेंबर में सबसे शांत नेचर का है। वो बाकियों की तरह दूसरों को बुली नहीं करता। वो गोरिया से बहुत इम्प्रेस भी होता है। आगे हम देखते हैं गोरिया अपनी पार्ट टाइम जॉब पर होती है। वहाँ उसकी फ्रेंड कैंजिन उसकी सैडनेस का कारण पूछती है। अब गोरिया उनको अपने स्कूल का हाल बताती है कि वो जैसा दिखता है वैसा बिल्कुल भी नहीं है। वहाँ सिर्फ F4 का रूल्स चलता है। अब हमें दिखाया जाता है कि थाइम की मोम एक बहुत बड़े कंपनी की मालिक है और थाइम उनकी फैमिली में इकलौता बॉय है। वो थाईलैंड की सबसे रिच कैटेगरी में आता है। वो F4 में सबसे हैंडसम है। वो स्पोर्ट्स में भी बेस्ट है। हर एक गर्ल उसकी दीवानी है। दूसरा मेंबर है मैथस। उसकी फैमिली का भी बहुत बड़ा बिजनेस है और मैथस एक तरह से माफिया भी है क्योंकि उसके कॉन्टैक्ट सारे बैड बॉयज से हैं। तीसरा मेंबर है केविन। उसकी फैमिली के भी बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल है। उनका बिजनेस थाई की डेकोरेशन गुड्स का है और केविन ये सब करने में बेस्ट है, लेकिन वो एक नंबर का प्ले बॉय भी है जो हर रोज गर्ल्स के साथ नाइट स्पेंड करता है। वो जितना भोला दिखता है उतना है नहीं। चौथा मेंबर है रैन, जो F4 के मेंबर में सबसे अलग है। वो बिल्कुल काम मिस्टीरियस टाइप का है। उसकी फैमिली का थाईलैंड में नंबर वन हेल्थ सेंटर है, यानी उसकी फैमिली में सबके सब डॉक्टर है। रैन हमेशा फाइटिंग से, किसी को बुली करने से हमेशा दूर रहता है। हम यहाँ ये भी देखते हैं कि गोरिया की फ्रेंड कैनिंग F4 के मेंबर केविन को लाइक करती है। उसने उसे अपने हर सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर रखा है। गोरिया उनको बताती है कि F4 में सबके सब बैड बॉयज हैं, सारे के सारे पैसों से बिगड़े हुए हैं। अब गोरिया अपने घर पर होती है। वहाँ पूरी फैमिली डिनर कर रही होती है। गोरिया अपने स्कूल के कारण हमेशा दुखी रहती है, लेकिन वो अपनी फैमिली के सपनों को भी पूरा करना चाहती है। वो बहुत ही पुअर फैमिली से है। उसके पेरेंट्स कहते हैं, अभी तुम्हें तुम्हारे पर्सनल एक्सपेंसिव के खर्चों को ज्यादा नहीं सोचना, हम तुम्हारे लिए सब कुछ कर देंगे। उसकी मोम चाहती है कि गोरिया किसी रिच बॉय के साथ मिलकर अपना फ्यूचर बना ले और उसके साथ सेटल हो जाए, लेकिन गोरिया ऐसी नहीं है। वो अपनी फैमिली की नीड्स को पूरा करना चाहती है। वो इस स्कूल में सीनियर मीरा से इंस्पायर होकर आई थी। उन्होंने कहा था, अगर हम अपने आप पर विश्वास करें, अपने सपनों को मेहनत करके पीछा करें तो हर ड्रीम पूरा हो सकता है। गोरिया अब स्कूल में होती है। वो सोचती है कि भले ही मैं किसी को बुली नहीं करती, लेकिन मैं उनकी हेल्प भी नहीं करती हूँ, जिसके कारण मैं उतने ही जिम्मेदार हूँ जितने वे लोग दूसरों को बुली करते हैं। अब हाना उसके पास आती है। वे दोनों साथ में डिस्कस करते हैं कि ग्रेजुएशन तक वे दोनों किसी से कोई फाइटिंग नहीं करेंगे, वे बस अपनी स्टडी पर ध्यान देंगे क्योंकि वे दोनों F4 के शिकार नहीं बनना चाहते। आगे हम देखते हैं हाना से गलती से उसका फूड थाइम के शूज पर गिर जाता है। हाना उससे माफी मांगती है, लेकिन थाइम उसे कहता है वो माफी तभी देगा जब वो उसके शू को लिक करेगी। हाना उसके आगे बहुत गिड़गिड़ाती है, लेकिन थाइम नहीं मानता। ये सब गोरिया भी देख रही थी। वो अब अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाती। वो गुस्से में खड़ी हो जाती है और थाइम को कहती है, क्या तुम ये सब ज्यादा नहीं कर रहे? उसने ये सब जानबूझकर नहीं किया और वो तुमसे माफी भी मांग रही है। सारे स्टूडेंट और F4 के मेंबर्स गोरिया को देखकर हैरान थे क्योंकि आज तक कोई गर्ल उनके खिलाफ नहीं उठी थी। थाइम तो गोरिया को देखते रह जाता है। वो हाना से कहता है, तुम बहुत लकी हो ऐसी फ्रेंड पाकर जो तुम्हें बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है। अब वो वहाँ से चला जाता है। गोरिया तो अब समझ चुकी थी कि F4 का अगला शिकार वही है। वो इतनी कोशिश कर रही थी कि F4 के चंगुल में ना फंसे, लेकिन वो अब फंस चुकी है। आगे हम देखते हैं गोरिया के लॉकर में रेड कार्ड है। इसका मतलब अगला टारगेट गोरिया है। वो अब सबसे छुपने की कोशिश करती है, लेकिन सारे स्टूडेंट सोशल मीडिया से एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। सब उसके बारे में मैसेज करते हैं, जिससे उनको पता चल जाता है कि गोरिया कहाँ पर है। अब सारे स्टूडेंट गोरिया को बुली करना स्टार्ट कर देते हैं। वो उसका बहुत मजाक उड़ाते हैं। गोरिया जब हाना को देखती है तो वो अपनी चिंता ना करते हुए उसका हाल पूछती है कि हाना, क्या तुम ठीक हो? कहीं तुम्हें किसी ने बुली तो नहीं किया? लेकिन हाना गोरिया को बचाने के बजाय उसे अकेला छोड़कर चली जाती है, क्योंकि वो डर गई थी कि अगर वो उसकी हेल्प करेगी तो वो भी F4 की टारगेट बन जाएगी। गोरिया को इसे बहुत दुख होता है। अब वो दोबारा टेरेस पर आती है, वहाँ बहुत चिल्लाती है और अपना गुस्सा उतारती है। रैन भी वहाँ पर होता है, लेकिन गोरिया को ये पता नहीं था। वो उसे कहता है, तुम कितना चिल्लाती हो, तुम्हारे आने से पहले ये जगह हमेशा शांत होता था, लेकिन यहाँ भी अब शोर होने लगा। वहाँ कुछ बच्चे गोरिया को ढूंढते हुए आते हैं, लेकिन रैन गोरिया को बचा लेता है। अब रैन वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद गोरिया देखती है कि रैन ने उसकी तस्वीर भी बना रखी है। वो जब टेरेस पर चिल्ला रही थी।
गोरेया सबसे छुपते छुपाते टेरेस पर जाती है और वहाँ चिल्लाकर अपना गुस्सा उतारती है। वहाँ रैन उसे कहता है, तुम्हारे आने से पहले ये जगह हमेशा शांत रहता था। वहाँ कुछ बच्चे गोरेया को ढूंढते हुए आते हैं, लेकिन रैन उसे छुपा लेता है और उनसे कहता है कि यहाँ उसके अलावा कोई और नहीं है। अब वो वहाँ से चला जाता है। गोरेया देखती है कि रैन ने वहाँ उसकी तस्वीर भी बना रखी है। अब रात हो चुकी थी। गोरेया अब तक टेरेस पर ही छुपी थी। अब वो सोचती है कि सब कुछ शांत हो चुका है तो वो घर जा सकती है। वो घर जाने के लिए अब नीचे आती है। उधर थाइम बाकी स्टूडेंट को मैसेज करता है कि उन्होंने अब तक गोरेया को क्यों नहीं पकड़ा और उसे सबक क्यों नहीं सिखाया। अब गोरेया जैसे ही लॉकर के पास आती है, वैसे ही वो बॉयज उसे पकड़ लेते हैं और उसे बुली करने लगते हैं। वे उसके कपड़े तक फाड़ देते हैं। गोरेया उनसे बचने की पूरी कोशिश करती है। वो बहुत डर चुकी थी। तभी रैन वहाँ आता है। वो गोरेया को उनसे बचा लेता है। गोरेया बहुत रोती है। रैन उसे संभालते हुए कहता है, मैं जहाँ भी जाता हूँ तुम वहाँ शोर मचाने आ ही जाती हो। वो गोरेया को शांत करने की कोशिश करता है। गोरेया उसे कहती है, मैं घर कैसे जाऊँ, वो बॉयज मुझे फिर से बुली करेंगे। अब रैन लाइटर से फायर अलार्म को स्टार्ट कर देता है, जिससे चारों ओर पानी गिरने लगता है। अब सारे बॉयज वहाँ से चले जाते हैं और गोरेया अब घर जा सकती थी। गोरेया रैन को देखती रह जाती है कि वो उसकी हर बार हेल्प क्यों करता है, वो सबसे अलग है। अब वो घर चली जाती है। वहाँ वो अपने आप को रूम में बंद कर लेती है। वो आज अपने पेरेंट्स से भी नहीं मिली थी क्योंकि वो बहुत स्ट्रेस में थी। वो अकेले में टाइम स्पेंड करना चाहती थी।
उसके पेरेंट्स उसके लिए चिंता में होते हैं, वे उससे मिलना चाहते थे, वो गोरिया को अकेले कभी नहीं छोड़ते। अब उसकी मॉम उससे पूछती है कि वो इतनी परेशान क्यों है। गोरिया उनको पूरा सच नहीं बताती, बस कहती है मुझे स्कूल में कई प्रॉब्लम है, मैं अब थक चुकी हूँ, मैं अपने रेगुलर किसी नॉर्मल स्कूल में जाना चाहती हूँ। उसकी मॉम उसे हिम्मत देते हुए कहती है, मेरी डॉटर इतनी कमजोर नहीं हो सकती जो किसी भी प्रॉब्लम के आगे सिर झुका ले, तुम सबका सामना कर सकती हो, तुम सबसे स्ट्रांग हो। अब गोरिया का स्ट्रेस खत्म होता है। आगे उसकी मॉम फिर से कहती है, अभी तो तुम्हें वहाँ अपने रिच प्रिंस से भी मिलना है जिसके साथ अपना फ्यूचर बनाना है। लेकिन गोरिया ये सब नहीं चाहती, वो हमेशा से ही fame, rich, expensive thing, show off इन चीजों से दूर रहती है। वो कहती है आपको अभी भी अमीरी की पड़ी है, अगर रिच बनने का मतलब उन लोगों की तरह है जो हमेशा दूसरों को बुली करते हैं, टॉर्चर करते हैं, तो मैं वैसा कभी नहीं बनना चाहती, मैं हमेशा गरीब रहना चाहूंगी। अब गोरिया उनसे गुस्सा हो जाती है। उधर मैथस और कोविन पार्टी कर रहे होते हैं और गर्ल्स के साथ एंजॉय कर रहे होते हैं। वहाँ थाइम भी होता है, लेकिन वो तो गोरिया के कारण परेशान हो गया था। वो उन बॉयज को बुली करते हुए कहता है कि उन्होंने अब तक गोरिया को सबक क्यों नहीं सिखाया, वो अब तक उनके आगे क्यों नहीं झुकी। आगे मैथस थाइम को कहता है, तुम बहुत ही आगे बढ़ चुके हो, तुमने इस बार रेड कार्ड किसी गर्ल को दिया है, इसीलिए ये सब हो रहा है। वो इनडायरेक्टली थाइम को रोकने की कोशिश कर रहा था ताकि वो गोरिया को बुली ना करे, लेकिन थाइम उनकी बात नहीं मानता। वो कहता है मैं उसे हरा कर रहूंगा चाहे कुछ भी हो। वो ये भी सोचता है कि रैन हर बार गोरिया को क्यों बचा रहा है। अब एक हेल्पर थाइम को बताती है कि उसकी मॉम उसे बुला रही है। थाइम वहाँ जाता है, उसकी मॉम एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करवा रही थी जिसमें वो कहती है कि अगर बिजनेस में कोई एम्प्लॉय मुसीबत खड़ी करता है या कोई डिफिकल्टीज में डालता है तो उस एम्प्लॉय को रेड कार्ड जरूर मिलना चाहिए, भले ही वो कितना ही ऑनेस्ट और लॉयल हो। आगे वो थाइम के साथ डिनर करती है। उसकी मॉम उसे कहती है मुझे तुम्हारे स्कूल से कंप्लेन आ रही है। वो उसे डांटने के बजाय कहती है अगर तुम एक स्कूल पर रूल नहीं कर सकते, उसे कंट्रोल नहीं कर सकते, तो तुम इतना बड़ा बिजनेस कैसे कंट्रोल करोगे। उसकी मॉम बहुत ही कोल्ड हार्ट टाइप की थी। उन्होंने थाइम को भी इसी माइंडसेट से बड़ा किया था कि वो इस दुनिया में सबका रूलर है, वो जो चाहे किसी के साथ कुछ भी कर सकता है, उन्हें कोई भी गलती बर्दाश्त नहीं होती। और थाइम भी उन्हीं की तरह था जो सोचता है कि पैसों के दम पर वो किसी को भी अपना गुलाम बना सकता है। उधर मैथस और केविन अभी भी पार्टी कर रहे थे। वे कहते हैं रिच होने पर या टॉप पे रहने पर हर चीज अच्छा नहीं होता, अगर आप एक परफेक्ट फैमिली में जन्म लेते हो तो आपको भी उन्हीं की तरह परफेक्ट बनना पड़ता है, चाहे कुछ भी हो। वो दुनिया से अलग रहने लगते हैं, वो फिर किसी की फीलिंग को समझ नहीं पाते। वो हमेशा अपने आप को प्रेशर में फील करते हैं और टॉप पर रहने वाले को कोई भी चेंज नहीं कर पाता। उधर गोरेया बिल्कुल शांत बैठी थी क्योंकि वो बहुत परेशान थी। अब जब वो अपने रूम में जाती है तो उसके फादर उसे शूज गिफ्ट करते हैं और कहते हैं ये तुम्हें तुम्हारी मॉम देने वाली थी, लेकिन तुम उससे गुस्सा हो गई। पता है, वो कहती है कि तुम्हारे पास प्रॉब्लम तुम्हारे पुराने शूज के कारण है क्योंकि वे अनलकी हैं। ये नए शूज तुम्हारे लिए लकी होंगे जो तुम्हें तुम्हारे खुशियों से मिलवाएंगे जो अब तक तुमसे छिपे हुए हैं। आगे वे कहते हैं आज की इस दुनिया में रिच होना, वेल्दी होना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है, लेकिन हर बार रिच होना कंप्लीट नहीं होता। हम अभी जैसे भी हैं सबसे बेस्ट हैं, हमारे लिए यही काफी है। गोरेया अब खुश दिख रही थी, वो भी अपने फादर की बात समझ चुकी थी।
वो रैन को भी याद करती है क्योंकि वो कहीं ना कहीं उसको पसंद करने लगी थी। उसकी मॉम उनको छुपकर देख रही थी। अब गोरेया उनको पास लाती है, उनसे गुस्सा होने के लिए सॉरी कहती है। उसका ब्रदर उसके न्यू शूज पर ग्रास फ्लावर ड्रॉ करता है और कहता है, अब ये और भी लकी बन चुके हैं। पूरी फैमिली अब बहुत खुश थी। वे साथ में सेल्फी लेते हैं। गोरिया कहती है, भले स्कूल में जाने से मैं डिफिकल्टीज और परेशानी में रहती हूँ, लेकिन उस ट्रबल से निकलने की हिम्मत मुझे मेरी फैमिली से ही मिलती है, जो हमेशा मेरा हौसला बढ़ाते हैं, कभी मुझे कमजोर नहीं पड़ने देते। अब नेक्स्ट डे जब गोरिया स्कूल जाती है तो उसके शूज पर पाउडर गिरने पर उसे साफ करती है। तभी बाकी स्टूडेंट उसे फिर से बुली करना स्टार्ट कर देते हैं। वे उसके शूज को उससे दूर ले जाते हैं। गोरिया उनके पीछे भागती है। अब उनका गेम फिर से स्टार्ट हो चुका था। वो गोरिया को भगाते भगाते स्टेडियम तक ले आते हैं, जहां हर टारगेट स्टूडेंट को थाइम पनिश करता है। अब थाइम गोरिया के शूज को नाइफ से काट देता है और डस्टबिन में डाल देता है और कहता है, कचरे के सामान को डस्टबिन में ही होना चाहिए। गोरिया अपने शूज की हालत को देखकर बहुत ही दुखी होती है। थाइम उसे परेशान देखकर बहुत ही खुश होता है। अब गोरिया डस्टबिन से अपने शूज को निकालती है और उसे पहन भी लेती है। सारे स्टूडेंट कहते हैं कि ये ऐसा कैसे कर सकती है, फटे हुए शूज को भी पहन लिया। थाइम भी ये देखता है, वो भी हैरान था। वो तो सोच रहा था कि गोरिया ने अब हार मान ली है। तभी गोरिया उसी शूज से उसे किक मारती है। थाइम को अंदाजा भी नहीं था कि गोरिया ऐसे भी कर सकती है। सारे स्टूडेंट और F4 के मेंबर सब हैरान हो चुके थे। अब गोरिया थाइम के ऊपर चढ़ जाती है, उसे कहती है, तुम यही सोचते हो ना कि मैं हार मान लूंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मैं तुम्हारे हर फाइट का जवाब दूंगी, मैं हार कभी नहीं मानूंगी। थाइम गोरिया को तो देखते रह जाता है। वो आज तक इतनी हिम्मत वाली किसी गर्ल से नहीं मिला था। बाकी स्टूडेंट भी गोरिया को देख बहुत शौक थे। रैन गोरिया को देखकर स्माइल कर रहा था क्योंकि वो तो वही चाहता है कि गोरिया कभी हार न माने।
देखा गोरिया थाइम को जोरदार किक मारती है, जिससे थाइम क्या पूरा स्कूल गोरिया से हैरान था। वे उस फाइटिंग के कई वीडियोस भी बना लेते हैं जो बहुत ही तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था। टीचर्स भी ये सब देखते हैं, लेकिन वे गोरिया को कोई सपोर्ट नहीं करते क्योंकि पूरा स्कूल थाइम से F4 से डरता है। गोरिया की किक मारने की वीडियो हर जगह देखी जा रही थी, लेकिन उस वीडियो में ये नहीं दिखाया गया कि थाइम ने गोरिया को कितना बुली किया था। सब के सब गोरिया को फंसाने में लगे थे। जहाँ कुछ स्टूडेंट गोरिया को दोषी बता रहे थे, उसके लिए नफरत फैला रहे थे, वहीं कुछ अच्छे स्टूडेंट भी थे जो उसका सपोर्ट कर रहे थे। उधर केविन हमेशा की तरह लड़कियों में लगा था, जो रैन को भी उसे एंजॉय करने को कहता है, लेकिन रैन तो अपनी ही धुन में था। वो अपनी रीडिंग में लगा रहता है क्योंकि वो इन चीजों से हमेशा ही दूर रहता है। अब थाइम तो लगभग गायब ही हो गया था। वो किसी के भी मैसेज का रिप्लाई नहीं देता, जिसके कारण उसके फ्रेंड्स उसके लिए वरीड थे कि थाइम अब इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेगा। अब गोरिया रेडी होकर स्कूल जाने लगती है। तभी हम देखते हैं कि थाइम के आदमी गोरिया को किडनैप कर लेते हैं। गोरिया तो डर चुकी थी कि उसके साथ अब क्या होगा, लेकिन डरने की कोई बात नहीं थी क्योंकि थाइम के घर पर गोरिया को बहुत ही अच्छे से ट्रीट किया जाता है। वो तो कंफ्यूजन में थी कि उसके साथ हो क्या रहा है। अब गोरिया का मेकओवर पूरा हो चुका था। एक मिनट के लिए तो गोरिया खुद को ही देखती रह जाती है क्योंकि वो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही थी।
तभी थियन पीछे से बोलता है, पसंद आया तुम्हें? लेकिन गोरेया खुश होने के बजाय उससे गुस्से में पूछती है कि वो ये सब क्या कर रहा है। थाइम उसे कहता है, थोड़ा सा तो स्माइल कर लो, तुम स्माइल ना करके इस एक्सपेंसिव ड्रेस की बेइज्जती कर रही हो। तुम्हें पता भी है तुम्हें इतना सुंदर बनाने में मेरे फाइव मिलियन लगे हैं। गोरेया तो शॉक्ड हो जाती है, वो कहती है, क्या फाइव मिलियन? अब थाइम उसे कैलकुलेट कर बताता है कि स्पा, मेकअप, हेयर स्टाइल और ड्रेस का तो वन मिलियन और जो तुमने डायमंड का ब्रेसलेट, रिंग और नेकलेस पहना है उसका फोर मिलियन और एक चीज और, ये कार की कीज टोटल हो गए पूरे टेन मिलियन। अब तुम्हें बस से स्कूल जाने की जरूरत नहीं। गोरिया चौंक जाती है कि थाइम को उसके बारे में ये सब कैसे पता। वो कहती है, क्या तुम मेरे बारे में इन्वेस्टिगेट कर रहे हो? थाइम कहता है, तुम टेबल पर देख सकती हो। थाइम अब गोरिया पर ट्वेंटी फोर इंटू सेवन नजर रख रहा था। गोरिया उससे बहुत गुस्सा होती है। वो कहती है, तुम मुझसे चाहते क्या हो? अब थाइम उसे कहता है, तुम इन सभी चीजों को रख सकती हो, लेकिन उसके बदले तुम्हें मुझसे माफी मांगनी होगी और कहना होगा कि तुमने एफ फोर से पंगा लेकर बहुत ही बड़ी गलती की है। ये सब तुम्हें वीडियो क्लिप में रिकॉर्ड भी करना है। थाइम उस वीडियो क्लिप से ही अपना रेपुटेशन वापस ला सकता था, क्योंकि गोरिया ने तो थाइम की बैंड बजा रखी है। अब सब यही सोचते हैं कि एक गर्ल ने थाइम को किस तरीके से किक मारा था और उसे कितनी बुरी तरीके से सबक सिखाया है। अब गोरिया थाइम को कहती है, मैं कभी भी तुम्हारे पैसों की गुलाम नहीं बन सकती। तुम क्या सोचते हो ये सब करके तुम मुझे खरीद लोगे? ऐसा कभी नहीं हो सकता और मैं तुम्हारे आगे कभी नहीं झुकूंगी, ना कोई क्लिप रिकॉर्ड करूंगी। थाइम तो शॉक्ड रह जाता है कि गोरेया उसके प्लान पर पूरा पानी फेर रही है। ये कैसी लड़की है जो इतने एक्सपेंसिव थिंग्स को भी एक्सेप्ट नहीं कर रही। थाइम कहता है, झूठ मत बोलो, मैं जानता हूँ कि तुम ये सब चाहती हो और तुम्हें रिकॉर्डिंग तो करनी ही पड़ेगी। वहाँ गोरेया और थाइम तो चूहे बिल्ली की तरह पकड़म पकड़ाई खेलने लगते हैं। थाइम उसे रिकॉर्डिंग के लिए बहुत रिक्वेस्ट करता है, लेकिन गोरेया नहीं मानती। वो थाइम को फिर से किक मारकर वहां से जाने लगती है। थाइम तो गोरेया से परेशान हो चुका था। उधर गोरेया उस आलीशान महल में चक्कर काटते रह जाती है क्योंकि वो बहुत ही बड़ा था और घूम फिर कर थाइम के पास ही वापस आ जाती है। वे दोनों फिर से लड़ने लगते हैं। ये सब उसकी मोम भी देख लेती है और वो गोरेया को अपने एक ही ऑर्डर से घर से बाहर करवा देती है। गोरेया उस कार और उस जगह को देखकर सोचती है, शायद मैंने एफ फोर से पंगा लेकर बहुत ही बड़ी गलती की है, लेकिन अब तो गलती कर दी है, अब तो कुछ भी नहीं कर सकते। अब गोरेया जल्दी से स्कूल जाती है क्योंकि वो पहले ही लेट हो चुकी थी। वो अपना पूरा मेकअप पोंछती है। जब वो क्लास में जाती है वहाँ सारे स्टूडेंट उसे हर तरीके से बुली करते हैं। वे उसे स्कूल छोड़ने के लिए फोर्स कर रहे थे। सोशल मीडिया पर तो उन्होंने हद ही पार कर दी थी। कोई कहता है कि गोरेया ने तो कई बार अबॉर्शन करा चुकी है, वो हमेशा अमीर लड़कों की तलाश में रहती है और इसीलिए वो स्कूल में भी आई है। वो गोरिया के पेरेंट्स को भी नहीं छोड़ते, वो उनको भी क्रिटिसाइज कर रहे थे। अब गोरिया भी जानबूझकर सबके सामने टीचर से कहती है कि वो रेस्टरूम जाना चाहती है क्योंकि उसे सुबह से वॉमिटिंग हो रही है। लेकिन गोरिया रेस्टरूम की जगह टेरेस पर जाती है। वहाँ हमेशा की तरह वो चिल्लाकर अपना गुस्सा उतारती है और वो रैन के बारे में सोचने लगती है क्योंकि वो हर बार उसको यहाँ देखती है। तभी रैन पीछे से आता है। गोरेया अंदर से तो बहुत खुश थी लेकिन बाहर एक्सप्रेस नहीं करती। वो अब रैन को थैंक्स कहती है क्योंकि वो पिछली बार उसको थैंक्स नहीं कह पाई थी क्योंकि वो हर बार उसको मुसीबतों से बचाता है।
रैन गोरिया की तारीफ करता है उस चीज के लिए जब उसने थाइम को किक मारी थी। अब रैन उससे क्वेश्चन करता है कि अगर तुम फ्रांस से पाँच बजे निकलो तो थाईलैंड कब तक पहुंचोगी। गोरिया के पास उसका फोन नहीं था और ये क्वेश्चन भी डिफिकल्ट था क्योंकि दो कंट्री के बीच थोड़ा टाइम डिफरेंस होता है, इसलिए वो इसे सॉल्व नहीं कर पाती। कोरिया देखती है कि रैन वहाँ प्लेन का ड्राइंग भी कर रहा था। दूर से ये सब वो तीनों गर्ल्स भी देख रही थी जो गोरिया को बिल्कुल पसंद नहीं करती। वे उसे देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थे। अब गोरिया अपने जॉब पर होती है, वहाँ भी वो रैन का क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करने में लगी थी। उसकी फ्रेंड कर्निंग हैरान हो जाती है। वो पूछती है, तुम F4 के एक मेंबर के क्वेश्चन के लिए इतनी सीरियस क्यों हो? गोरिया उसे बताती है, रैन भले ही F4 का मेंबर है लेकिन वो सबसे अलग है, वही हर बार मेरी हेल्प करता है। कर्निंग उसे कहती है, थोड़ा संभल कर रहना, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें उससे प्यार हो जाए और फिर तुम दोनों एक दूसरे को किस करो। वे दोनों इन बातों में लगे ही होते हैं, तभी उनके बॉस वहाँ आते हैं और कहते हैं, फर्स्ट किस के बारे में जोक करना बंद करो। एक गर्ल के लिए उसका फर्स्ट किस बहुत ही क्रूशियल होता है। वो उन्हें फर्स्ट किस के बारे में पूरा पैराग्राफ सुनाते हैं, लेकिन उन दोनों को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वे दोनों अपनी ही मस्ती में होती है। तभी हाना कोरिया से मिलने वहाँ आती है। वो कोरिया से उसकी हेल्प न करने के लिए दिल से माफी मांगती है। गोरिया का दिल बहुत बड़ा है, वो उसे माफ कर देती है और कहती है, तुमने सही किया जो तुमने मेरी हेल्प नहीं की, नहीं तो तुम भी F4 के चंगुल में फंस जाती और मैं नहीं चाहती कि तुम्हें भी कोई बुली करे। अब वे दोनों सोया मिल्क पीते हैं। हाना उसे कहती है, क्या हुआ अगर मैं तुम्हारे स्कूल में हेल्प नहीं कर सकती, लेकिन मैं क्वाइटली ऑनलाइन तो कर सकती हूँ, फेक आईडी बनाकर, जो तुम्हें सोशल मीडिया पर सपोर्ट करेंगे। हाना लगभग हंड्रेड आईडी बनाती है जिससे वो गोरिया को सपोर्ट करेगी। अब दोनों साथ में बहुत ही खुश थे। उधर थाइम तो गोरिया के कारण बहुत ही परेशान था। उसके फ्रेंड केविन मैथस उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम गोरिया के बारे में सोचना बंद करो, तुम अभी भी पीछे हट सकते हो, अभी भी ज्यादा देर नहीं हुई। एक गर्ल के कारण तुम अपने आप को भूल चुके हो, तुम उसको कुछ ज्यादा ही अटेंशन दे रहे हो। और गोरिया बाकी गर्ल्स की तरह नहीं है जो पैसों से प्यार करती हो, वो सबसे अलग है। ये सब उसकी मोम भी देख रही थी कि थाइम गोरिया के बारे में कितना सोच रहा है। आगे हम देखते हैं रैन बिल बोर्ड पर सीनियर मीरा की पिक्चर देख रहा था। गोरिया भी उसे देख लेती है। वो उसके पास जाती है और उसके उस क्वेश्चन का जवाब देती है जो उसने स्कूल में पूछा था। रैन थोड़ा हैरान होता है कि गोरिया ने उसके एक क्वेश्चन को कितना सीरियसली ले लिया और उसने जवाब भी बताया। अब गोरिया उसे कहती है, ये सीनियर मीरा है, इन्हीं से इंस्पायर होकर मैं स्कूल में आई थी, यही मेरी फर्स्ट और लास्ट रीजन थी स्कूल में आने का। अब रैन गोरिया के काफी पास आ जाता है। ऐसा लग रहा था कि वो उसे किस करने वाला है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो तो बस गोरिया के मुंह पर लगा झूठ हटा रहा था। रैन हंसते हुए उससे पूछता है, क्या तुम्हें ऐसा लगा कि मैं तुम्हें किस करने वाला हूँ? गोरिया कहती है, बिल्कुल नहीं, मैंने ऐसा नहीं सोचा। अब रैन गोरिया के दोबारा पास जाता है। अब तो गोरिया को बिल्कुल लग रहा था कि वो उसे किस करने ही वाला है। तभी वो हट जाता है और कहता है, झूठ मत बोलो, मुझे पता है तुम क्या सोच रही हो। वो गोरिया को टीज करता है। गोरिया को शर्म आने लगती है और वो वहाँ से शर्माते हुए हाना के पास चली जाती है। ये सब दूर से थाइम भी देख रहा था कि रैन और हाना गोरिया के कितने अच्छे फ्रेंड्स हैं। ऐसा लग रहा था कि थाइम कोई बड़ी प्लानिंग कर रहा हो, क्योंकि वो अब गोरिया से बहुत ही तंग आ चुका है।
अब हम देखते हैं कोरिया को अपने स्कूल की आदत हो गई है, उसको वहाँ के एनवायरनमेंट में रहना आ चुका है, कोई उससे पंगा लेना नहीं चाहता। वो हाना के साथ लंच करने का डिसाइड करती है। तभी हम देखते हैं कि हाना को भी रेड कार्ड मिल चुका है, यानी कि F4 का अगला शिकार हाना है। सारे स्टूडेंट फिर से अपना गेम स्टार्ट कर देते हैं। वे हाना को पुराने स्टेडियम तक लाते हैं और उसे बुली करने लगते हैं। गोरिया भी ग्रुप चैट के जरिए ये सब देख लेती है। वो उसे बचाने के लिए वहाँ जाने लगती है। उधर थाइम हाना को पनिशमेंट के रूप में उसके बाल सेव करने वाला था, लेकिन मन ही मन वो गोरिया का वेट भी कर रहा था ताकि गोरिया हाना को बचाने आए और वो गोरिया को सबक सिखाए। अब वे हाना के बाल सेव करने ही वाले थे, तभी गोरिया वहाँ आ जाती है और उन्हें रोक देती है। थाइम गोरिया को दो ऑप्शन देता है हाना को बचाने के लिए, या तो वो सबके आगे F4 से माफी मांग ले या खुद के बाल सेव कर ले। थाइम को तो लग रहा था कि अब तो गोरिया को हार माननी होगी, लेकिन गोरिया ऐसा नहीं करती। वो दूसरे ऑप्शन को चुनती है, यानी वो हार मानने के बजाय अपने बाल सेव करेगी। वो अब अपने बाल सेव करने ही वाली थी, तभी रैन वहाँ आ जाता है और उन्हें बातों में घुमाकर गोरिया को बचा लेता है। थाइम अभी भी बहुत गुस्से में था। आगे गोरिया हाना को संभालती है और सोचती है, जब भी मैं किसी मुसीबत में फंसती हूँ रैन एक हवा के झोंके की तरह आता है और मुझे बचा लेता है। पता नहीं वो मेरी इतनी हेल्प क्यों करता है। अगले दिन गोरिया जब स्कूल जाती है तब वे तीनों गर्ल्स जो उसे हमेशा जलती थी वो बड़े ही प्यार से गोरिया से माफी मांगते हैं और गोरिया उन्हें माफ कर देती है। अब वे तीनों उसे पार्टी में आने को कहती है जो सीनियर मीरा के लिए ऑर्गेनाइज किया गया था। गोरिया कंफ्यूज हो जाती है और उन्हें मना करने लगती है। वे तीनों उसे कहती है, ये तो एक छोटी सी पार्टी है, तुम इसमें कोई भी रेगुलर ड्रेस पहनकर आ सकती हो। अब गोरिया अपने घर पर होती है। उसकी फ्रेंड कर्निंग उसे समझाती है कि उसे पार्टी में जरूर जाना चाहिए। वो सीनियर मीरा से भी वहाँ मिल सकती है जो उसकी आइडल है और रैन से भी जो उसको हमेशा बचाता है। गोरिया पार्टी में सिर्फ F4 के जाने से हेजिटेट हो रही थी, लेकिन वो सीनियर मीरा और रैन से भी मिलना चाहती थी, इसलिए वो जाने के लिए तैयार हो जाती है। उसके पेरेंट्स भी उसकी बातें चुपके से सुन रहे थे। वो तो सबसे ज्यादा खुश थे क्योंकि कोरिया पहली बार अमीरों के पार्टी में जा रही थी। अब वे पूरे जोश से कोरिया को तैयार करने में लग जाते हैं। उसके लिए मेकअप ड्रेस ढूंढने लगते हैं। उसके मॉम डैड बहुत ही एक्साइटेड थे। गोरिया कहती है, आपको ये सब करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये एक छोटी सी पार्टी है, मैं कुछ भी पहनकर जा सकती हूँ। उसके मॉम डैड कहते हैं, पार्टी छोटी हो या बड़ी, तुम वहाँ कितने लोगों से मिलोगी, हो सकता है वहाँ तुम्हारे सपनों का प्रिंस भी हो, इसलिए तुम्हें अच्छे से तैयार होकर जाना चाहिए। गोरिया प्रिंस का नाम सुनकर रैन को याद करने लगती है क्योंकि वो उसे लाइक करने लगी है। उधर रैन एयरपोर्ट पर सीनियर मीरा का वेट कर रहा था और साथ में F4 के बाकी मेंबर्स भी वहाँ थे। केविन मैथस तो फिर से गर्ल्स में लगे थे। तभी थाइम बीच में आकर उनकी बात बिगाड़ देता है क्योंकि वो कोरिया के कारण बहुत ही गुस्से में था। अब सीनियर मीरा वहाँ आ जाती है। उनके आने से रैन बहुत ही खुश था। वो खुशी के मारे मीरा को गोद में उठा लेता है। अब मीरा सबसे पूछती है कि उसके यहाँ ना होने पर किसी ने कोई प्रॉब्लम तो क्रिएट नहीं किया। थाइम कहता है, बिल्कुल नहीं, रैन ने कभी करने ही नहीं दिया, वो तो हमेशा ही हमें रोक देता है। आगे वे सब बहुत हंसी मजाक करते हैं। उधर कोरिया और कार्निंग पार्टी में आने के लिए तैयार हो चुकी थी। उन्होंने बहुत ही नॉर्मल कपड़े पहने थे। कार्निंग उसे कहती है, ये तो एक सपनों की तरह लगता है। वे दोनों सीनियर मीरा से मिलने के लिए बहुत ही एक्साइटेड थे।
अब जब वे अंदर जाते हैं तो वे देखते हैं कि सबने बहुत ही एक्सपेंसिव ड्रेस पहनी है और ये कोई स्मॉल पार्टी तो नहीं थी। तभी वो तीनों गर्ल्स कोरिया के पास आती है। वे कोरिया को बहुत ही एम्बेरस फील करवाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि स्कूल में जो कुछ भी उन्होंने कहा था वो सब तो उनकी चाल थी गोरिया को फंसाने की। वो अभी भी गोरिया से उतनी ही जलती है जितनी पहले। अब गोरिया वहाँ से जाने लगती है, तभी वो देखती है कि F4 भी यहाँ आ चुके हैं। अब गोरिया बाहर स्विमिंग साइड के पास चली जाती है। वो सोचती है यहाँ आकर उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है। वे तीनों गर्ल्स यहाँ पे उसे चैन से नहीं बैठने देती और उसकी गरीबी का मजाक उड़ाने लगती है कि उसे इन हाई सोसाइटी से दूर ही रहना चाहिए क्योंकि वो इनसे बहुत अलग है। और रैन की तरफ इशारा करते हुए कहती है, तुम्हें पता नहीं कि रैन किसी और को लाइक करता है, उसके दिल में कोई और है तो तुम रैन से दूर रहा करो। जब वो मीरा जैसे हाई सोसाइटी गर्ल को लाइक करता है तो तुम जैसे मिडिल क्लास गर्ल को वो कैसे लाइक करेगा। वे उसे सबके सामने बहुत बुरा भला बोलते हैं और गोरिया चुपचाप ये सब सहती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसके कारण इस पार्टी का माहौल बिगड़े। तभी रैन और सीनियर मीरा वहाँ आती है और सीनियर मीरा तो उन तीनों को अच्छा मजा चखाती है और गोरिया को उनसे बचाती है। पार्टी के सब लोग ये सब देख रहे थे। अब मीरा गोरिया को अपने साथ लेकर जाती है और उसके कपड़े चेंज करवाती है क्योंकि उसके कपड़ों पर स्टेन लग गए थे। गोरिया उनको परेशानी में डालने के लिए उनसे माफी मांगती है। मीरा कहती है, इसमें माफी मांगने की कोई बात नहीं, तुम्हें पता है तुम पहली लड़की हो जिसके बारे में मैंने रैन के मुंह से सुना। इससे पहले उसने कभी भी किसी गर्ल के बारे में बात नहीं की थी। मुझे लगता है कि रैन के दिल में तुम्हारे लिए कुछ है। गोरिया मना करते हुए कहती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो तो आपका बॉयफ्रेंड है ना। मीरा कहती है, नहीं हम सिर्फ फ्रेंड्स हैं। गोरिया कहती है, फिर भी ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैं मिडिल क्लास से हूँ, आपकी और मेरी दुनिया अलग है। मीरा कहती है, प्यार दिल से किया जाता है, किसी का स्टेटस देखकर नहीं। अब वो गोरिया को सैंडल पहनाती है और कहती है, अच्छे शूज हमें अच्छी जगह लेकर जाते हैं। गोरिया कहती है, मेरे फादर भी ऐसे ही कहते हैं, लेकिन मैं इस एक्सपेंसिव सैंडल्स और ड्रेस को नहीं ले सकती। लेकिन मीरा गोरिया को कहती है, तुम्हें ये सब तो पहनने ही होंगे। वो उसकी थाइम वाली किक पर उसकी बहुत तारीफ करती है और कहती है, तुम पहली लड़की हो जिसने थाइम को इस तरीके से सबक सिखाया। इतनी हिम्मत तो मेरे अंदर भी नहीं होता अगर मैं वहाँ होती, लेकिन जो मैं नहीं कर सकी वो चेंजेस तुम कर सकती हो। उधर कार्निंग गोरिया के पास जाना चाहती थी लेकिन सिक्योरिटी ने उसे रोक रखा था। अब केविन उसे वहाँ से लेकर जाता है। कार्निंग पहली बार केविन से असलियत में मिल पाई थी। केविन उसे कहता है, तुम्हें गोरिया का वेट तो करना ही होगा क्योंकि हम भी उसी का वेट कर रहे हैं। अब गोरिया तैयार हो चुकी थी। जब वो आती है सब उसे देखकर चौंक जाते हैं क्योंकि गोरिया बहुत ही सुंदर लग रही थी। सब के सब उसे देखते रह जाते हैं। रैन तो दूर से ही उसकी तारीफ करता है। अब वो गोरिया को कहता है, तुम पर ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। गोरिया कहती है, ये ड्रेस, मुझे भी ये ड्रेस अच्छी लगी। तभी रैन कहता है, ड्रेस नहीं, तुम्हारे चेहरे की चमक। थाइम तो गोरिया को देखकर गुस्से से उबल रहा था क्योंकि जब उसने गोरिया को ये मेकअप एक्सपेंसिव ड्रेस दिया था तब उसने उसे बुरी तरह डांट कर वापस किया था और कहा था कि वो इन चीजों को कभी लाइक नहीं करती, लेकिन यहाँ देखो, यहाँ इन चीजों को इसने आसानी से ले लिया। अब रैन गोरिया को डांस के लिए पूछता है। थाइम से ये देखा नहीं जाता। वो रैन को गुस्से से धक्का देता है और कहता है, तुम ये सब क्या कर रहे हो? मैंने इस लड़की को रेड कार्ड दिया था और तुम इसकी हर बार हेल्प कर रहे हो, ऐसा क्यों? तुम चाहते क्या हो?
मीरा उन दोनों की फाइटिंग रोकने की कोशिश करती है, लेकिन गुस्से में थाइम उनको भी नहीं छोड़ता और उनको धक्का देता है, जिससे मीरा गिर जाती है। रैन को ये देखकर बहुत ही गुस्सा आता है और वो भी थाइम से फाइटिंग करने लगता है। दोनों अब लड़ने लगे थे। गोरिया को ये देखकर बहुत ही बुरा लगता है, क्योंकि ये सब उसी के कारण हो रहा था। अब वो उस फाइटिंग को रुकवाने की कोशिश करती है, लेकिन सब कुछ उल्टा ही हो जाता है। सबके सब चौंक जाते हैं, क्योंकि बाय एक्सीडेंट मीरा और थाइम ने एक दूसरे को किस कर लिया था। अब दोनों जल्दी से उठते हैं। थाइम गोरिया को कहता है, तुमने मुझे किस किया? वो बहुत ही साई फील कर रहा था। अब वो शर्माते हुए वहाँ से चला जाता है। गोरिया भी बहुत ऑकवर्ड फील करती है कि ये सब हो क्या रहा है। मैथस केविन को कहता है, ये थाइम का फ़र्स्ट किस था। और केविन कर्निंग को कहता है, तुम्हारी फ्रेंड तो मेरी सोच से भी ज़्यादा आगे निकली, लेकिन उनको क्या पता गोरिया का भी ये फ़र्स्ट किस था और उसने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया था। गोरिया तो बेचारी बिल्कुल कंफ्यूज हो चुकी थी।
गोरिया और थाइम बाय एक्सीडेंट एक दूसरे को किस कर लेते हैं। सब लोग उस चीज से हैरान थे और सब यही सोचते थे कि गोरिया ने ये सब जानबूझकर किया था। अब गोरिया अपने घर पर होती है, वहाँ उसकी पूरी फैमिली साथ में ड्रामा देख रहे थे। उसमें भी दोनों लीड का एक दूसरे से गलती से किस हो जाता है, जिसे देख सब बहुत एक्साइटेड थे। गोरिया के पेरेंट्स कहते हैं, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कोई गलती से बाय मिस्टेक किसी को किस कर दे, ये सब तो जानबूझकर किया जाता है। गोरिया तो पहले ही उस पार्टी के हादसे के कारण परेशान थी। वो ये सब देखकर और भी ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है और चिल्लाकर कहती है, नहीं ऐसा नहीं होता, और अपने रूम में चली जाती है। उसके पेरेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि आज गोरिया को हुआ क्या है। उधर थाइम तो बड़े हैप्पी मूड में होता है। वो मैथस और केविन से कहता है, मुझे पता है गोरिया ने वो किस जानबूझकर किया था और उसने मेरे एक्सपेंसिव गिफ्ट को इसलिए एक्सेप्ट नहीं किया क्योंकि वो सब करके वो मुझे इम्प्रेस करना चाहती थी। लेकिन गोरिया के किस के बाद से ही थाइम का मूड बहुत ही अलग हो चुका था। केविन मैथस उसके फ़र्स्ट किस के ऊपर उसे बहुत टीज करते हैं। आगे वो थाइम से कहते हैं कि तुम्हें रैन से कल रात के लिए माफी मांगनी चाहिए, लेकिन थाइम तो हमेशा ही अपने बॉसी एटीट्यूड में रहता है। वो कहता है, कभी नहीं, मैंने कोई गलती नहीं की तो मैं क्यों माफी मांगू, माफी तो उसको मुझसे मांगनी चाहिए। सोशल मीडिया पर भी सब के सब थाइम और रैन की ही बात कर रहे थे कि एक लड़की को इम्प्रेस करने के लिए दोनों ने फाइटिंग कर ली। अब F4 में फोर मेंबर नहीं रहे, अब ये F3 बन चुका है। अब हम रैन को देखते हैं, वो तो सबसे अलग मीरा के घर पर था। मीरा उसे थाइम से मिलने को कहती है क्योंकि कल रात से ही दोनों एक दूसरे से गुस्सा थे, लेकिन रैन मना कर देता है क्योंकि बचपन से अब तक किसी की भी गलती पर रैन ही थाइम को सॉरी कहता है, चाहे उसकी गलती हो भी ना। और इस बार रैन चाहता था कि थाइम उससे माफी मांगे, पर यह शायद पॉसिबल भी ना हो क्योंकि जो थाइम है वो हमेशा ही रूलर की तरह सोचता है, जो कभी किसी के आगे झुकता नहीं। अब रैन मीरा से पूछता है कि आगे वो किस चीज की स्टडी करने वाली है, किस फील्ड में जाना चाहती है, जैसे मॉडलिंग, एडवर्टाइजिंग और बिजनेस। वो जो भी करेगी वो उसका हमेशा साथ देगा। मीरा उसे कहती है, क्या हो अगर मैं इनमें से किसी को भी ना चुनूं, मैं भी इनसे अलग कुछ करना चाहती हूँ। रैन थोड़ा हैरान हो जाता है कि वो बताना क्या चाहती है। अगले सीन में हम देखते हैं गोरेया बहुत परेशान थी। वह F4 की जोड़ी को, उनकी दोस्ती को टूटते हुए नहीं देख सकती थी, इसलिए वो रैन से माफी मांगना चाहती थी क्योंकि उस फाइटिंग की जिम्मेदार वो अपने आप को समझती थी, लेकिन वो रैन से बात किस बहाने से करे इसके लिए कंफ्यूज थी।
उसकी फ्रेंड कर्निंग उसे एक आइडिया देती है कि वो रैन को उसकी हैंकी देने के बहाने मिल सकती है और उससे बात कर सकती है। अब गोरिया जब स्कूल जाती है तो वो सबसे पहले टेरेस पर जाती है, लेकिन रैन वहाँ पर नहीं था। वो बहुत सैड हो जाती है। आगे जब वो नीचे आती है तो केविन मैथस उसे देख लेते हैं। वे जानते थे कि गोरिया रैन से मिलना चाहती है। वे उसे बताते हैं कि रैन तो मीरा के साथ उसके घर पर है और उसके साथ टाइम स्पेंड कर रहा है। केविन मैथस गोरिया को बहुत टीज करते हैं कि वो रैन को क्या कहना चाहती है, कहीं कोई दिल की बात तो नहीं है। गोरिया उनसे कहती है, नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं तो बस उसे कुछ लौटाना चाहती हूँ। वो रैन से जल्दी मिलना चाहती थी, इसलिए वो अपने आप को रोक नहीं पाती और मीरा के घर चली जाती है। उस टाइम बारिश हो रही थी। गोरिया किसी तरह एक साइड छिप जाती है। तभी वो देखती है कि मीरा और रैन के बीच किसी बात के लिए आर्ग्यूमेंट हो रहा है। दरअसल मीरा अब फ्रांस शिफ्ट हो रही है। वो अब मॉडलिंग, एडवर्टाइजिंग या कंफर्ट चीजें छोड़कर ह्यूमन राइट लॉयर बनना चाहती है। उसका ड्रीम है लोगों की हेल्प करना, उनको जस्टिस दिलाना, जिसे पूरा करने वो फ्रांस जाने वाली है। इसी कारण से रैन उस पर गुस्सा था। वो कहता है, तुम ये सब यहाँ रहकर भी तो कर सकती हो, तुम जिस प्लेस को छोड़कर जा रही हो उसमें मैं भी हूँ, मैं तुम्हारे बिना कैसे रह पाऊंगा, हमारे फ्यूचर का क्या होगा, और लोगों की हेल्प तो हम यहाँ भी कर सकते हैं। लेकिन मीरा नहीं मानती। ये सब दूर से गोरिया भी देख रही थी। वो अब रैन से नहीं मिलती क्योंकि ये बात करने का सही टाइम नहीं था। अब वो अपने जॉब पर होती है। वहाँ वो मीरा का इंटरव्यू देखती है जिसमें वो बता रही थी कि वो फ्रांस में अब शिफ्ट होने वाली है ह्यूमन राइट लॉयर बनने के लिए, जो उनका ड्रीम है लोगों को न्याय दिलवाना और उनके लाइफ में कुछ खुशहाली करना। गोरिया उनसे बहुत मोटिवेट होती है कि कोई अपना सारा ऐशो आराम छोड़कर ये सब करने मुश्किल से ही आगे आता है। सीनियर मीरा उसके लिए एक इंस्पिरेशन बन चुकी थी। उसके बॉस कहते हैं, अब मीरा चली जाएगी तो गोरिया के पास गोल्डन चांस है रैन के पास जाने का, उसे इम्प्रेस करने का, और जल्दी से जल्दी उस प्रिंस को अपना बना लो, नहीं तो कोई और उसे चुरा लेगा। गोरिया इन बातों से कंफ्यूज हो जाती है। अब वो स्कूल जाने के लिए बस का वेट कर रही थी, लेकिन मन में अभी भी रैन के बारे में सोच रही थी कि क्या ये सब सही है, क्या वो रैन के दिल में जगह बना सकती है। अब बस आ चुकी थी। गोरिया बस में बैठ जाती है। तभी उसकी नजर साइड में जाती है। वो देखती है कि साइड में थाइम बैठा हुआ है। वो शॉक्ड होती है कि एक कार में रहने वाला इंसान बस में कैसे बैठ सकता है। वो पूछती है कि वो यहाँ क्या कर रहा है, क्या वो अभी भी उसका पीछा कर रहा है। थाइम कहता है, क्या हुआ, क्या मैं बस यूज नहीं कर सकता, मैं भी नॉर्मल इंसान हूँ, मैं भी ये सब ट्राई कर सकता हूँ। अब गोरिया देखती है कि बस पूरी तरह से खाली है। वो थाइम से पूछती है कि ये बस हमेशा भरी रहती है, लेकिन आज ये खाली क्यों है। थाइम उसके सवालों से फ्रस्ट्रेट हो जाता है और वो सच बोल देता है कि ये बस मैंने खरीद ली, मेरा मन कर रहा था। गोरिया उस पर बहुत गुस्सा होती है कि तुम्हें दूसरों की परवाह बिल्कुल भी नहीं है, अब बाकी लोग किस तरह से अपना सफर करेंगे तुम्हें पता भी नहीं है। दोनों एक दूसरे से लड़ने लगे थे। उधर एक कार उनकी बस का पीछा कर रही थी और दोनों पर नजर रख रही थी।
थाइम गोरिया से कहता है, मैंने जब तुम्हें लग्जरी थिंग्स दी तो तुमने उसे ठुकरा दिया और अब ये नॉर्मल चीजें कर रहा हूँ तो तुम्हें इसमें भी प्रॉब्लम है, तुम चाहती क्या हो? गोरिया कहती है, तुम जैसे बिगड़े इंसान से मैं कुछ भी नहीं ले सकती। उधर वो कार बस के आगे आ जाती है, जिससे बस ड्राइवर को बस रोकनी पड़ती है। अब गोरिया जल्दी से बस में से भागती है। तभी एक लेडी गोरिया को साइड करते हुए थाइम को किक मारती है, जिससे थाइम नीचे गिर जाता है। गोरिया चौंक जाती है कि ये लेडी है कौन। एक्चुअली ये थाइम की सिस्टर टिया थी और ये उसकी मॉम की तरह बिल्कुल भी नहीं है, ये सबकी फीलिंग समझती है। थाइम उनसे कहता है, आप ये सब क्या कर रहे हो, आप कब आए, मुझे बताया भी नहीं। वो कहती है, अगर मैं बता देती तो अभी तुम्हारा वेलकम कैसे करती, तुम्हें रंगे हाथों कैसे पकड़ती, तुम इस इनोसेंट गर्ल को बुली क्यों कर रहे हो, मैं इतनी देर से तुम्हें देख रही थी। अब वो गोरिया को थाइम से बचाते हुए अपनी कार से स्कूल भिजवा देती है। गोरिया स्कूल पहुंच जाती है। सारे स्टूडेंट उसे कार में आता देखकर बहुत हैरान थे। हाना उसे पूछती है तो गोरिया उसे बताती है कि ये तो थाइम की सिस्टर की कार है और आज उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की। अब वे क्लास में चले जाते हैं। उधर थाइम और उसकी सिस्टर आपस में कुछ डिस्कस कर रहे थे। टिया उसे कहती है, मुझे पता है कि तुम एक बुरे इंसान नहीं हो, लेकिन तुम अपने आप को ऐसा क्यों दिखाते हो जिससे सब तुम्हें गलत समझे। थाइम उसे कहता है कि मुझे नहीं लगता कोई मुझे बेटर पर्सन के रूप में देखना चाहता है, सब के सब मुझे अपने फायदे के लिए यूज करना चाहते हैं। दरअसल थाइम बचपन से अकेला फील करता है क्योंकि उसके पेरेंट्स, सिबलिंग्स किसी के पास उसके लिए टाइम नहीं होता। वो हमेशा थाइम से किसी काम से ही मिलते हैं, जिससे थाइम को बहुत दुख होता है और वो दूसरों को टीज करके, बुली करके अपना मन बहलाता है और सोचता है कि ये दुनिया बस उससे फायदा उठाना चाहती है। अब उसकी सिस्टर कहती है कि अब तुम्हें रेडी होना होगा क्योंकि मॉम बिजनेस को और भी स्प्रेड करने वाली है, जिससे तुम बहुत बिजी होने वाले हो। थाइम कहता है, मुझे पता है कि अब मेरे स्कूल डेज खत्म होने वाले हैं। अब दिन बीतते जाते हैं। गोरिया रोज टेरेस पर रैन को देखने जाती है, लेकिन रैन तो कहीं गायब ही हो गया था। दरअसल मीरा के फैसले के कारण रैन बहुत सैड रहने लगा है और उसके फ्रेंड केविन मैथस उसके मूड को ठीक करने में लगे हैं। रैन अब हमेशा खोया खोया सा रहता है। उधर थाइम अब गोरिया के बारे में ही सोचता रहता है क्योंकि कहीं ना कहीं वो गोरिया को लाइक करने लगा है। उसकी सिस्टर भी जानती है कि थाइम के दिल में अब गोरिया है। उधर गोरिया रैन का वेट करते करते थक चुकी है, वो उससे मिलना चाहती है। अब वो एक टूटते तारे को देखती है जिससे वो विश में कहती है कि वो रैन से मिलना चाहती है। अब अगले दिन जब गोरिया स्कूल के टेरेस पर जाती है तो वह रैन को ना देखकर उदास हो जाती है। तभी वो देखती है कि रैन दूसरी साइड है। अब वो वहाँ जाती है। रैन कहता है, मुझे पता चला कि तुम मुझे यहाँ चेक करने रोज आती थी, ऐसी कौन सी बात है जो तुम मुझे कहना चाहती हो? गोरिया रैन से उसकी सैडनेस का कारण पूछती है। दरअसल रैन और मीरा बचपन से ही बहुत करीब हैं। रैन बचपन में बाकी बच्चों जैसा स्ट्रॉन्ग नहीं था, वो काफी वीक था, जिससे सब उसे टीज करते थे और ना ही उसके साथ खेलते थे।
लेकिन मीरा बाकियों से अलग थी, वो किसी को बुली नहीं करती थी और जहाँ बाकी बच्चे रैन से दूर रहते थे, वहीं मीरा रैन के साथ खेलती थी और उसका ख्याल रखती थी। जैसे जैसे दोनों बड़े हुए, रैन मीरा को लाइक करने लगा। लेकिन अब वही मीरा जो हमेशा उसके साथ रहती थी, वो अब हमेशा के लिए उसे छोड़कर जा रही है और रैन मीरा को बचपन से ही बहुत लाइक करता है। ये सब रैन गोरिया को बताता है। गोरिया ये जानकर उसके लिए बहुत सैड होती है। अब रैन गोरिया को कहता है कि मीरा जाने से पहले तुमसे मिलना चाहती है, वो तुम्हें कोई गिफ्ट देना चाहती है। दूर से ये सब थाइम देख रहा था। वो रैन और गोरिया को साथ में देखकर बहुत जेलस था। अब रैन कोरिया को मीरा के पास लेकर जाता है। मीरा उसे देखकर बहुत खुश होती है। वो उसे सैंडल गिफ्ट में देती है। गोरिया वहाँ कई फ़ोटोज़ देखती है, जिसमें मीरा और रैन बहुत ही खुश दिख रहे थे। गोरिया को अब रियलाइज़ होता है कि रैन के दिल में मीरा की जगह कभी कोई नहीं ले सकता, खुद वो भी नहीं। वो अब मीरा से रिक्वेस्ट करती है कि प्लीज़ आप यहाँ से मत जाओ, आपको नहीं पता रैन आपको कितना प्यार करता है, वो आपके बिना कैसे रह पाएगा। मैंने आज तक रैन को किसी के साथ इतना खुश नहीं देखा जितना वो आपके साथ होता है। कोई नहीं चाहता कि आप यहाँ से जाएँ, सब आपसे बहुत प्यार करते हैं। अब मीरा उसे कहती है कि मुझे जाना ही होगा, मैं जो करने जा रही हूँ उससे एक चेहरे पर नहीं हज़ारों चेहरे पर स्माइल होगा और रैन मेरी बातों को ज़रूर समझेगा। गोरिया उसके आगे झुक जाती है, लेकिन मीरा नहीं मानती। हम देखते हैं कि रैन रूम के बाहर ही खड़ा था। वो उन दोनों की सारी बातें सुन चुका था। वो बहुत ही गुस्से में होता है। जब गोरिया बाहर आती है तो रैन उसे बहुत डांटता है कि तुम्हें पता भी नहीं तुमने क्या किया। अब मीरा सोचेगी कि मैंने उसे रोकने के लिए तुम्हें भेजा होगा, तुम्हें फोर्स किया होगा, तुम इन चीजों से दूर रहो, तुमने ये सब करके बहुत ही गलत किया। अब गोरिया भी गुस्से में आ चुकी थी। वो कहती है, कम से कम मैंने उसे रोकने की कोशिश तो की, मुझे बाद में इस बात का रिग्रेट तो नहीं होगा कि मैंने कोशिश तक नहीं की। जरा तुम अपने आप को देखो, तुम कहते हो कि तुम मीरा को प्यार करते हो, लेकिन तुम पहले ही हार मान चुके हो। उसे मनाने के लिए, उसे रोकने के लिए कोई कोशिश तक नहीं कर रहे, तुम इस प्रॉब्लम से भागने की कोशिश कर रहे हो। अब गोरिया वहाँ से चली जाती है। रैन गोरिया की बातों को ही सोच रहा था कि वो मीरा को कैसे रोके। आगे हम देखते हैं कि मीरा और एफ फोर एयरपोर्ट पर है और मीरा अब जाने वाली है। सब उसे गुड बाय कहते हैं। तभी गोरिया भी वहाँ आती है, जो मीरा को लास्ट बार देखना चाहती थी। मीरा उसे कहती है कि तुम हमेशा ऐसी ही स्ट्रॉन्ग रहना और किसी भी प्रॉब्लम के आगे हार मत मानना। अब मीरा जाने लगती है, तभी रैन भी वहाँ आ जाता है, जो गोरिया से मिलता है और उसे थैंक्स कहता है, क्योंकि उसी के कारण वो ये डिसीज़न ले पाया था। वो मीरा को रोक तो नहीं सकता, लेकिन उसके साथ फ्रेंड्स में तो रह सकता है और उसका सपोर्ट कर सकता है। वो अब कोरिया के फोरहेड पर किस करता है, जिसे थाइम भी देखता है। वो बहुत जेलस फील करता है। आगे जब रैन जाने लगता है तो थाइम उसे अपने गुस्से के अंदाज में माफ़ी माँगता है। दोनों के बीच में जो गलत फहमी थी वो अब खत्म हो जाती है। एफ फोर अब दोबारा मज़बूत बन चुका है। सब एक दूसरे को गले लगाते हैं। गोरिया उनको साथ देख बहुत ही खुश थी। अब रैन और मीरा जा चुके थे।
अब शाम हो गई थी, थाइम अपने घर पर होता है। उसका मूड बहुत ही हैप्पी था। उसकी सिस्टर उसे कहती है, मैं और मॉम सिंगापुर में बिजनेस के काम से जा रहे हैं और मुझे पता है कि तुम कोरिया को लाइक करते हो। मैं चाहती हूँ कि अब तुम टाइम वेस्ट करना बंद करो और कोरिया को डेट पर लेकर जाओ। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, चिंता करने की जरूरत नहीं। थाइम तो पहले कंफ्यूज होकर कहता है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन बाद में वो बता देता है कि हाँ मैं उसे लाइक करता हूँ। अब थाइम को देखकर लग रहा था कि वो कुछ अलग करने वाला है। अगले दिन सारे स्टूडेंट लंच टाइम पर लंच कर रहे थे। कोरिया और हाना साथ में अपनी पिछली बातों को डिस्कस कर रहे थे। वहाँ वो गर्ल्स कोरिया को फिर से चिढ़ाती है, लेकिन कोरिया को अब इन चीजों से फर्क नहीं पड़ता। वो अब ये सब हैंडल करना जानती है। आगे थाइम अपने क्रेजी अंदाज में कोरिया से डेट के लिए पूछता है कि कल एक बजे तक क्लॉक टावर के पास आ जाना। वो उसे फेस टू फेस नहीं पूछता, बल्कि पूरे स्कूल के सामने वीडियो शो के थ्रू पूछता है। उसके बोलने के तरीके से तो लग नहीं रहा था कि वो किसी को डेट के लिए पूछ रहा है, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी को ऑर्डर दे रहा हो। सारे स्टूडेंट अब उसी के बारे में बात करने लगते हैं। कोरिया तो काफी हैरान थी कि थाइम कहना क्या चाहता है। वो उसे सीरियसली नहीं लेती। वो सोचती है कि थाइम उसे टीज करने का कोई नया तरीका यूज करता होगा। अगले दिन कोरिया और कर्निंग शॉपिंग पर जाते हैं। वो पूरे दिन इधर उधर घूमते हैं। वहीं टीवी में थाइम का इंटरव्यू दिखाया जा रहा था, जिसमें उनके लव लाइफ के बारे में पूछा जाता है। थाइम कहता है, मुझे नहीं लगता कोई गर्ल मुझे हैंडल कर सकती है और मैं किसी गर्ल के प्यार के चक्कर में नहीं पड़ने वाला। मुझे उनको पैम्पर करना नहीं आता, वो मेरे पीछे पड़ती है, ना कि मैं उनके। उधर यही बात करने वाला थाइम कोरिया का टावर के पास वेट कर रहा था। उसकी सारी बातें अब झूठ साबित हो रही थी। गोरिया भी शॉपिंग करते हुए बार बार उसी के बारे में सोचे जा रही थी। वहाँ बारिश भी अब स्टार्ट हो चुकी थी। अब गोरिया को उसकी चिंता होने लगती है कि अगर थाइम इस बारिश में खड़ा होगा तो क्या होगा, वो बीमार भी पड़ सकता है। अब वो अपने आप को रोक नहीं पाती और थाइम के बताए जगह पर चली जाती है। वहाँ थाइम बारिश में अभी भी खड़ा था। वो गोरिया का वेट कर रहा था। गोरिया ये सब देखकर बहुत हैरान होती है कि इतना कठोर इंसान कैसे बदल गया और आखिर थाइम ये सब कर क्यों रहा है।
ने देखा थाइम ने कोरिया को डेट के लिए बुलाया था, लेकिन कोरिया उसे सीरियसली नहीं लेती। लेकिन आखिर में गोरिया को उसकी चिंता होने लगती है और वो थाइम से मिलने चली जाती है। वहाँ थाइम उसका सचमुच वेट कर रहा था। अब कोरिया उसके पास जाती है। वो उसे कहती है, क्या तुम पागल हो? तुम साइड में भी तो खड़े हो सकते थे और तुम मेरा वेट क्यों कर रहे थे? थाइम उसकी छतरी को हटाते हुए कहता है, क्या ये आने का टाइम है? मैंने तुम्हें एक बजे का टाइम दिया था, मैं तुम्हारे लिए इस बारिश में भीगता रहा। गोरिया कहती है, मैंने तो नहीं कहा तुम मेरा वेट करो। थाइम कहता है, फिर तुमने रिजेक्ट भी तो नहीं किया, ना तुमने कॉल्स उठाए ना मैसेज का रिप्लाई दिया। और वे दोनों आपस में लड़ने लगते हैं। दोनों एक दूसरे को स्टूपिड पागल कहते हैं। आगे वे एक जगह रुकते हैं। वहाँ गोरिया थाइम को अपना टॉवल देती है क्योंकि वो पूरी तरह भीगा हुआ था। उसे छींकें भी आ रही थी, जिससे गोरिया उसके लिए वरीड थी। वो उसे कहती है, तुम मेरे कारण बीमार हो गए, तुम्हें आज वैसा नहीं करना चाहिए था। अब वो उसे टी ड्रिंक देती है। थाइम उसे देखकर कहता है, मैंने आज तक ऐसी टी नहीं देखी क्योंकि हमारे घर तो सारे एक्सपेंसिव ब्रांड होते हैं जो दार्जिलिंग से मंगवाए जाते हैं। गोरिया कहती है, ठीक है तुम मत पियो, इसे मैं पी लूंगी। अब थाइम उसे छीनते हुए कहता है, नहीं नहीं मैं इसे पी लूंगा।
वो जब ड्रिंक करता है उसे वो बहुत पसंद आता है, लेकिन वो बताता नहीं। गोरिया उसे देखकर हंसने लगती है। अब वो अपने कपड़ों को निचोड़ने लगती है। थाइम पूछता है, तुम्हारा टॉवल कहाँ है? वो कहती है, आज मौसम हवादार है, मेरे कपड़े अपने आप सूख जाएंगे। थाइम को भी उसकी चिंता थी। वो अपना टॉवल गोरिया के ऊपर डाल देता है और कहता है, तुम अपना भी ख्याल रखो। दोनों फिर से लड़ने लगे थे। गोरिया कहती है, चलो ठीक है, तुम्हें मेरे कारण ये सब परेशानी हुई, सो मैं आज तुम्हें ट्रीट दूंगी, यानी जो तुम कहोगे वही मैं करूंगी। अब वे बाहर घूमने जाते हैं, लेकिन उनका बैड लक, सारी दुकानें बंद हो चुकी थी। अब वे कई जगह घूमते हैं। थाइम के लिए तो ये सब नया था, वो आज तक ऐसी मार्केट नहीं गया था। थाइम तो वहाँ बच्चों की तरह हरकतें करता है। उधर एडवर्टाइजमेंट के लिए एक बियर भी खड़ा होता है। वो गोरिया को हग करने की कोशिश करता है, लेकिन थाइम गोरिया को वहाँ से ले जाता है और कहता है, तुम बहुत भोली हो, वो बियर तुम्हारा एडवांटेज ले रहा था। गोरिया थाइम से बहुत परेशान हो चुकी थी, लेकिन फिर भी वो उसकी कंपनी एंजॉय कर रही थी। आगे वे एक ऐड देखते हैं कि एक कपल को फ्री में व्हील में बैठने का मौका मिलेगा और वे साथ में सनसेट भी देखेंगे, जो बहुत ही रोमांटिक होता है। थाइम जोश में आ जाता है, लेकिन ऑनर बताता है कि आपको फ्री व्हील में सबसे ऊंचाई पर बैठना होगा और साथ में एंजॉय करना। थाइम तो बिल्कुल चुप हो जाता है क्योंकि उसे ऊंचाई से डर लगता है। वो तो सोच रहा था कि वो गोरिया के साथ कुछ रोमांटिक करेगा, लेकिन ये सब सुनकर वो भीगी बिल्ली बन चुका था। गोरिया समझ जाती है कि थाइम चुप क्यों है। वो उसे टीच करने लगती है कि एक छोटा बेबी थाइम इतनी ऊंचाई पर कैसे जा पाएगा। ये सुनकर थाइम भी जोश में आ जाता है और कहता है, अब देखना मैं जरूर चढ़ूंगा, मैं ये करके दिखाऊंगा। वो कह तो देता है, लेकिन डर के कारण चिल्ला चिल्ला कर गोरिया को परेशान कर देता है। थाइम की तो हालत खराब हो चुकी थी, उसे उल्टियां आने लगती है। गोरिया ये देखकर सैड होती है क्योंकि उसके कारण थाइम की ऐसी हालत हो गई। वो थाइम से सॉरी कहती है और पूछती है कि वो क्या पीना चाहता है। थाइम उसे कहता है, मुझे भूख लगी है, मैं कुछ खाना चाहता हूँ। गोरिया कहती है, ठीक है, डिनर मेरी तरफ से ट्रीट होगा। अब एक रेस्टोरेंट देखते हैं। थाइम अंदर जाने लगता है, लेकिन गोरिया उसे रोक देती है। वो वहाँ के डिश के रेट देखकर ही डर चुकी थी। वो कहती है, 500 बाट में तो मेरी पूरी फैमिली डिनर कर लेती है और यहाँ एक प्लेट इतनी रेट की है। वो थाइम को कहती है, ये बहुत ही एक्सपेंसिव है, चलो हम किसी और रेस्टोरेंट में चलते हैं। थाइम को तो बहुत तेज भूख लगी थी। वो उसे कहता है, बहाने बनाना बंद करो, तुम आज मुझे भूखा मार ही दोगी। लेकिन कोरिया उसे खींचते हुए दूसरी जगह लेकर जाती है। वहाँ वे जैसे ही अंदर जाते हैं, डोर लॉक हो जाता है। दोनों परेशान हो जाते हैं। गोरिया और थाइम उसे खोलने की कई कोशिश करते हैं। गोरिया का फोन पहले ही खराब था और थाइम के फोन में चार्ज नहीं था, इसी कारण से वे किसी को कॉल नहीं कर पाते। अब उनके पास एक ही रास्ता था, सुबह तक का वेट करना। थाइम को चक्कर आने लगे थे। वो गोरिया के ऊपर गिरने वाला था। गोरिया सोचती है कि वो कुछ करने वाला है। वो उसे जोर से धक्का देती है, जिससे वो साइड में जाकर गिरता है। अब वो देखती है कि थाइम को फीवर है। वो उसे मेडिसिन लेने को कहती है क्योंकि गोरिया के पास फीवर की मेडिसिन थी। थाइम उसे कहता है, मैं हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्राइब करने पर ही मेडिसिन लेता हूँ, क्या होगा अगर मैंने तुम्हारी मेडिसिन ली और मुझे कुछ हो जाए।
गोरिया उसे बच्चों की तरह डांटती है और जबरदस्ती मेडिसिन खिलाती है। थाइम गोरिया को देखते रह जाता है। गोरिया थाइम को स्पंज बाथ भी देती है और कहती है, तुम्हें पता है मैं यहाँ पर हूँ और मेरी फैमिली मेरे लिए बहुत चिंता में होगी, वो मेरा वेट करते होंगे। अब थाइम कहता है, मेरी फैमिली में तो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं कितनी भी देर कहीं भी रहूँ, सिर्फ टिया को छोड़कर वही मेरी फीलिंग समझती है। गोरिया बताती है, तुम्हें पता है मेरा भी एक ब्रदर है, वो भी मुझे हमेशा टीच करता है, लेकिन उसकी फाइटिंग से मैं कभी भी जीत नहीं पाती। थाइम कहता है, ऐसा कैसे हो सकता है, जब तुम मुझे हरा सकती हो तो उसे क्यों नहीं? वो कहती है, शायद वो तुमसे बेटर है। थाइम कहता है, फिर तो मैं उसे मिलना चाहूंगा, उसमें कौन सी खासियत है जो तुम्हें हरा देता है? तभी गोरिया जोर से कहती है, नहीं तुम कुछ भी नहीं करोगे, वो मेरा ब्रदर है, तुम्हें उसके साथ फाइटिंग नहीं करना। अब थाइम कहता है, क्या यह सच है कि 500 बाट में तुम्हारी पूरी फैमिली डिनर कर लेती है? गोरिया कहती है, हाँ मैंने बिल्कुल सच कहा था। थाइम सैड होते हुए कहता है, मैं तुम्हारी फैमिली कंडीशन नहीं जानता था। अब गोरिया थाइम से रिक्वेस्ट करती है कि वो रेड कार्ड कैंसिल क्यों नहीं करता, वो लोगों को बुली क्यों करता है। थाइम उसे कहता है, ठीक है आज से तुम्हारा रेड कार्ड कैंसिल। गोरिया अब बहुत खुश थी। थाइम भी गोरिया से बहुत इम्प्रेस हो चुका था। उसके दिल में गोरिया की जगह अब और भी बनने लगी थी। अब वे दोनों सो चुके थे। पूरी रात वे उसी रूम में लॉक होते हैं। अब सुबह हो जाती है। थाइम की नींद खुल जाती है। वो देखता है कि गोरिया अभी भी सोई है। अब वो सोचता है क्यों ना अब वो दोबारा गोरिया के पास सो जाए। तभी उसका प्लान फ्लॉप हो जाता है क्योंकि डोर कोई खोल देता है। अब वे दोनों चिल्लाते हुए कहते हैं, हमने कुछ भी नहीं किया, हमें कुछ मत करना। दोनों जल्दी से वहाँ से निकलते हैं। अब थाइम कोरिया को घर ड्रॉप करता है और कहता है, तुम्हें ये डेट कैसी लगी? वैसे मुझे पता है ये थोड़ा थकान भरा था। गोरिया कहती है, तुम इसे डेट कहते हो, इतना बेकार। थाइम कहता है, सारी गर्ल्स F4 के एक रिप्लाई के लिए तरसती है और तुम तो पूरा एक दिन मेरे साथ थी, तुम बहुत लकी हो जो मैं तुम्हारे साथ था। लेकिन कोरिया को कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कहती है, मैं ऐसी चीज कभी नहीं चाहती और ऐसी डेट को डेट नहीं कहते जिसमें पूरा सफर करना पड़ जाए। अब थाइम गोरिया के पास आ जाता है। गोरिया हैरान हो जाती है। तभी थाइम गोरिया के बालों को साफ करता है क्योंकि उसमें कुछ फंसा हुआ था। आगे गोरिया थाइम को घर जाने को कहती है। थाइम कहता है, हाँ हाँ मैं जा रहा हूँ, लेकिन हम दोबारा फिर से बाहर घूमने जरूर चलेंगे। गोरिया हंसकर कहती है, कभी नहीं, मैं तुम्हारे साथ कभी भी नहीं जाऊंगी, मैं तो तुमसे थक चुकी हूँ। गोरिया तो थाइम के कारण बहुत परेशान हो चुकी थी। अब थाइम भी अपने घर चला जाता है। वो कोरिया के कारण बहुत खुश था। उधर कोरिया जब अंदर जाने लगती है तब कोई उसका चुपके से फोटो खींच रहा था और उस पर नजर रख रहा था, लेकिन कोरिया उस पर ध्यान नहीं देती। अब कोरिया जब अंदर जाती है तो वहाँ देखती है कि उसकी पूरी फैमिली किसी कारण से बहुत परेशान है। दरअसल उसके फादर ने किसी माफिया से 35,000 बाट लोन ले लिया है और अब उनके पास पैसे नहीं हैं। अगर उन्होंने टाइम पर पैसा नहीं चुकाया तो वे माफिया लोग उनके साथ कुछ भी कर सकते हैं। गोरिया पूछती है कि आपने उनसे कितना पैसा लिया है? वे बताते हैं 35,000 बाट। गोरिया चौंक जाती है। अब वो सॉल्यूशन के बारे में सोचने लगती है क्योंकि वो अपनी फैमिली को मुसीबत में नहीं देख सकती। वो देखती है कि उसके बैंक में सिर्फ 1000 बाट ही है जो बहुत ही कम है, लेकिन कोरिया बहुत ही ब्रेव गर्ल है। वो रैन को याद करके सोचती है कि वो हार कभी नहीं मानेगी।
अब वो उस माफिया के पास जाती है और वो उससे रिक्वेस्ट करती है कि कुछ महीने में वो पैसे लौटा देगी, लेकिन वो माफिया कहता है कि उसे तो पैसे अभी चाहिए। गोरिया कंफ्यूज हो जाती है कि वो इतनी जल्दी पैसे कहाँ से लाए। वो माफिया उसे कहता है, एक तरीका है जिससे तुम बहुत सारे पैसे अर्न कर सकती हो, तुम्हें बार गर्ल बनना होगा और जो भी कस्टमर आएगा उसे ट्रीट करना होगा। गोरिया ये सुनकर घबरा जाती है। वो माफिया कहता है, डोंट वरी, तुम्हें यहाँ कोई भी तंग नहीं करेगा। यहाँ बार गर्ल्स के लिए कुछ रूल्स है, उस हिसाब से कोई भी किसी को टच हैरेसमेंट नहीं कर सकता। अब गोरिया बार गर्ल की ड्रेस में रेडी हो चुकी थी। गोरिया के पास वाला कस्टमर एक पागल बुढ़ा था। गोरिया तो काफी घबराई और डरी हुई थी। वो पागल बुढ़ा अपना असली रंग दिखाने लगता है। वो गोरिया को टच करने की कोशिश करता है, लेकिन गोरिया तो बहुत ब्रेव है। वो उसे जोर से किक मारती है और उसे अच्छा सबक सिखाती है। वो बुढ़ा भी डर चुका था। गोरिया बार के ओनर को कहती है, मैं जा रही हूँ, मैं ऐसी जगह इस तरीके से पैसे कभी नहीं कमाऊंगी, लेकिन कोई सही रास्ता जरूर ढूंढ लूंगी और तुम्हारे पैसे जल्दी लौटा दूंगी। ये उसका आज तक का सबसे बेकार दिन था। उसने ऐसा कुछ सोचा भी नहीं था जो उसे देखना पड़ा। अब अगले दिन कोरिया स्कूल में होती है। वो अभी भी पैसों के कारण परेशान थी कि अब वो क्या करे। तभी सारे बच्चे उसकी तरफ देखने लगते हैं। गोरिया का फोन बंद था, इसलिए वो कुछ जान नहीं पाती। तभी हाना उसके पास आती है। वो उसे एक वीडियो क्लिप दिखाती है। दरअसल कल जब थाइम और कोरिया साथ थे तब किसी ने उनकी वीडियो बना ली थी और उसे गलत तरीके से दिखा रहे थे। हाना उससे पूछती है, क्या तुम और थाइम डेट कर रहे हो? गोरिया कहती है, बिल्कुल नहीं, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रही। तभी थाइम वहाँ आ जाता है। वो कोरिया का रेड कार्ड कैंसिल कर देता है और जोर से सबके सामने कहता है, हाँ मैं और कोरिया डेट कर रहे हैं, किसी को कोई प्रॉब्लम है क्या? गोरिया तो शॉक्ड हो जाती है कि थाइम कुछ भी बोले जा रहा है। अब सारे गर्ल्स कोरिया से जेलस थी। केविन मैथस उनको कैंटीन में लेकर जाते हैं ताकि वे अच्छे से बात कर सके। दूसरी तरफ बाकी स्टूडेंट थाइम गोरिया की हर एक्शन पर नजर रख रहे थे। सोशल मीडिया पर उन्हीं के बारे में बातें चल रही थी। अब थाइम और कोरिया सब साथ में बैठे थे। हाना वहाँ से जाने लगती है क्योंकि वहाँ उसका कोई काम नहीं था, लेकिन केविन उसे रोक देता है और कहता है, अब तुम आ ही गई हो तो बैठ जाओ। वो उसे कहता है, तुम्हारा नाम ऐसा लग रहा है जैसे पहले सुन रखा है, कुछ फैमिलियर जैसा है। लेकिन हाना बात करते हुए कोरिया की बात करने लगती है। केविन मैथस कोरिया से पूछते हैं, आखिर कल हुआ क्या था? गोरिया कहती है, बस हम दोनों बारिश में भीग गए थे। तभी गोरिया को छींक आ जाती है, जिसे देख थाइम उसे डांटता है क्योंकि कोरिया ने अब तक कोई मेडिसिन नहीं खाई थी। वो उसे मेडिसिन खाने को कहता है। अब एमजे कोरिया से और भी क्वेश्चन करने लगते हैं। थाइम उन्हें कहता है कि गोरिया अब मेरे लिए खास है, उसे थोड़ा रिस्पेक्ट भी दो, तुमने उसे क्वेश्चन पूछ पूछ कर कंफ्यूज कर दिया है। गोरिया अब कल के बारे में बताने लगती है। तभी थाइम कहता है, उसका क्या जो कल तुमने मेरे साथ पूरी रात बिताई थी और हम दोनों एक ही रूम में फंस गए थे। थाइम भी सच बताने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसे बताने का तरीका नहीं आता था। केविन मैथस ये सुनकर चौंक जाते हैं कि क्या तुम दोनों पूरी रात साथ में थे? गोरिया अब गुस्से में आ जाती है और थाइम से कहती है, तुम सबको कंफ्यूज कर रहे हो, अब तुम ही सबको सच बताना, जिसको जो सोचना है सोचते रहो, मैंने कुछ गलत नहीं किया। और वो हाना के साथ वहाँ से चली जाती है।
हाना उसे पूछती है, क्या वो सच में थाइम के साथ रुकी थी? गोरिया बताती है, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम सोच रही हो, सब हमारी बातों को गलत समझ रहे हैं, जबकि हमारे बीच अभी कुछ भी नहीं है। हाना कहती है, चलो सही है, मैं तो इस बात से खुश हूँ कि अब हमारा रेड कार्ड कैंसिल हो चुका है, अब हमें कोई भी बुली नहीं करेगा। तभी ऊपर से थाइम गोरिया को आवाज लगाता है कि गोरिया टाइम से मेडिसिन ले लेना, नहीं तो बीमार हो जाओगी। गोरिया ये सुनकर और भी गुस्से से पागल हो जाती है और कहती है, मेरा पीछा करना बंद करो, मुझे शांति चाहिए, और वो वहाँ से चली जाती है। अब केविन और मैथस थाइम से पूछते हैं, क्या तुम कोरिया के लिए सीरियस हो? क्या तुम उसे सच में लाइक करते हो? अगर तुम फिर से कोई गेम खेल रहे हो तो कोई बात नहीं, हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन अगर तुम सच में उसे लाइक करते हो तो हो सकता है तुम मुसीबत में फंस जाओ, क्योंकि तुम्हारी फैमिली, तुम्हारी मॉम उसको कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी। तुम्हें पता है ना, तुम्हारी सिस्टर की वेडिंग भी तुम्हारी मॉम की मर्जी से हुई थी, तुम्हारे सिस्टर को जबरदस्ती शादी करनी पड़ी थी, फिर तुम्हारा क्या होगा? हमें तुम्हारी चिंता हो रही है। गोरिया और तुम्हारी दुनिया बहुत अलग है, कोई भी इसे एक्सेप्ट नहीं करेगा। अब थाइम कहता है, नहीं मैं हार नहीं मानूंगा, मैं उसे लाइक करता हूँ, आखिर तक कोशिश करूंगा, और वो वहाँ से चला जाता है। केविन मैथस तो थाइम के लिए बहुत वरीड थे, वे सोचते हैं कि थाइम को कैसे रोके। अब शाम हो चुकी थी, गोरिया अपने घर पर थी, उसे बहुत तेज जुकाम था और बुखार भी। उसे फ्लावर शॉप के बॉस कॉल करके उसका हाल पूछते हैं कि क्या वो ठीक है और मेडिसिन टाइम पर लेना और ज्यादा स्ट्रेस मत लो। आगे कोरिया देखती है कि उसके पेरेंट्स फोन को रिपेयर करने में लगे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि कोरिया का फोन बार बार बंद हो जाता है। वे उससे बहुत प्यार करते हैं। तभी डोर बेल बजती है, सब सोचते हैं लगता है वही माफिया पैसों के लिए आया है। गोरिया झाड़ू लेकर डोर खोलती है, क्योंकि क्या पता उसे फाइटिंग भी करना पड़ जाए। तभी वो जोर से चिल्लाती है, वो घबरा जाती है क्योंकि हमेशा एटीट्यूड में रहने वाला, अपने आप को रूलर समझने वाला थाइम कोरिया के घर पर आया था। थाइम भी उसके हाथ में झाड़ू देखकर डर जाता है। वो भी सोचता होगा कि कोरिया किसी गेस्ट का वेलकम झाड़ू से करती होगी। तभी उसके फादर बाहर आते हैं। वे थाइम को डांटने लगते हैं कि कोई लड़का इतनी रात को किसी लड़के के घर अच्छा नहीं लगता, तुम घर चले जाओ। थाइम उनको नाम बताता है और टीवी पर भी थाइम के बारे में ही दिखाया जा रहा था कि वो कितने रिचेस्ट हैं। ये जानते ही वो उसे प्यार से अंदर बुलाते हैं और उसका अच्छे से वेलकम करने की कोशिश करते हैं। सब उसके खाने की तैयारी में लगे थे ताकि थाइम को कुछ भी बुरा ना लगे। ये सब कोरिया देखकर कहती है, मेरी फैमिली भी ना कुछ भी करती है, ये सब करने की जरूरत क्या है। उधर फ्लावर शॉप पर केविन मैथस जाते हैं और कॉनिंग को अपने साथ लेकर जाते हैं। वे उसके साथ कुछ बात करना चाहते थे। उधर कोरिया की पूरी फैमिली के साथ थाइम भी डिनर कर रहा होता है। वो देखता है कि वो डिनर सच में 500 बाट के पैक से बना था। आगे जब वो खाने चलता है तो सब उसे ऐसे देखते हैं जैसे कि वो एलियन हो। दरअसल वे सोच रहे थे कि थाइम को खाना अच्छा लगेगा भी या नहीं। थाइम बताता है कि डिनर बहुत ही टेस्टी है। अब सब साथ में डिनर करते हैं। थाइम कोरिया की पूरी फैमिली को साथ में देखकर इतना एंजॉय करता हुआ देखकर काफी खुश था। वो पहली बार इतनी हैप्पी फैमिली देख रहा था। उधर कॉनिंग केविन के घर पर होती है। केविन उसे स्वीट्स ऑफर करता है और कहता है, तुम्हें पता है ये स्वीट फोर थाउजेंड बाट के हैं, लेकिन ये हमारे लिए कुछ भी नहीं है। कैनिंग कहती है, आप दोनों कहना क्या चाहते हो?
वे उसे कहते हैं, शायद थाइम कोरिया के लिए बहुत सीरियस है, लेकिन हमें नहीं पता कोरिया उसके लिए सीरियस है भी या नहीं। हम ये कहना चाहते हैं कि तुम्हारी और हमारी दुनिया बहुत अलग है, हो सके तो तुम अपने फ्रेंड को रोक लो, हम उसको मुसीबत में डालना नहीं चाहते। कनिंग बहुत कंफ्यूज और अंदर ही अंदर बहुत गुस्से में होती है। उधर थाइम कोरिया की फैमिली के साथ था, वो बहुत खुश था। वे सब साथ में एक गेम भी खेलते हैं जिसमें सबको अपनी एक सैड स्टोरी बतानी होगी, जिसकी स्टोरी ज्यादा सैड होगी वो विनर होगा और उसे प्राइज में फूड का लास्ट पीस मिलेगा, जो बहुत ही लकी माना जाता है। थाइम के लिए तो ये सब बिल्कुल ही नया था, वो बिल्कुल कंफ्यूज दिखता है। अब कोरिया अपनी सैड स्टोरी बताती है कि मुझे एक साथ कई काम करने पड़ते हैं, पहले तो स्टडी, बाद में जॉब पर जाना, और अगर अच्छे मार्क्स नहीं आए तो मुझे scholarship भी नहीं मिलेगा। अब तो मेरी फैमिली लोन में भी डूब चुकी है, उसे कब तक चुकाएंगे कुछ नहीं पता। अगली बारी उसके ब्रदर की आती है, वो कहता है मैं तो स्कूल जाने से परेशान हूँ, रोज रोज ड्रेस चेंज करना, उसके बटन्स मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं और मेरी ड्रेस भी बहुत पुरानी है। थाइम ये सब सुनकर सैड हो जाता है। अब वो अपनी स्टोरी बताता है कि मेरी लाइफ आपसे अलग है, मेरे पास सब कुछ है, मेरे घर डिनर पर बहुत टाइप्स के कई वैरायटी की डिश बनती है और सब बहुत एक्सपेंसिव होती है, और जहाँ आप लोग डिनर के टाइम इतने खुश दिखते हो वहाँ मेरे घर कोई हैप्पीनेस नहीं होती, कोई लास्ट पीस का कोई गेम नहीं होता, सिर्फ शांति से डिनर करते हैं और बात करते भी हैं तो सिर्फ बिजनेस की। वहाँ कोई फैमिली जैसा एनवायरनमेंट नहीं होता, सब रोबोटिक जैसा होता है। भले ही मेरे घर सारे एक्सपेंसिव डिश बनते हैं, लेकिन आज तक मैंने इतना टेस्टी फूड नहीं खाया था जो आप लोगों ने मुझे खिलाया। काश मेरी फैमिली भी इतनी खुश होती। सब ये स्टोरी सुनकर सैड हो चुके थे क्योंकि थाइम बचपन से ही अकेला फील करता है, उससे कोई भी सिर्फ काम के लिए मिलता है। अब कोरिया उस फूड के लास्ट पीस को पांच पीस कर देती है और सब उसे शेयर करके खाते हैं। थाइम ये देखकर बहुत खुश था। पूरी फैमिली उस डिनर को बहुत इंजॉय करती है। उधर कैनिंग को एमजे और केविन समझाते हैं कि उसे कोरिया को रोकना होगा, वे नहीं चाहते कि वो किसी चीज में फंसे, यानी कोरिया थाइम से दूर हो जाए और उससे कभी ना मिले, यही वे कह रहे थे। अब कैनिंग केविन का नंबर लेती है और उस स्वीट का फोर थाउजेंड बाट पे कर देती है क्योंकि वो किसी का भी कोई एहसान नहीं लेना चाहती। केविन और एमजे उसके ऐसा करने से चौंक जाते हैं। कैनिंग जाते हुए उन्हें कहती है कि उसे कोरिया पर पूरा भरोसा है, वो कुछ भी गलत नहीं करेगी और बाकी वो कभी भी किसी के पीठ पीछे वार नहीं करती, उन्हें थाइम पर भी भरोसा रखना चाहिए। अब वो वहाँ से चली जाती है। केविन और मैथस उससे बहुत इम्प्रेस थे। वे सोचते हैं कि ये भी बिल्कुल कोरिया जैसी जिद्दी है और मेन चीज उसने केविन का नंबर उससे बात करने के लिए नहीं, उसे पे करने के लिए लिया था। जब कर्निंग बाहर आती है तो वो देखती है कि अब उसके वॉलेट में सिर्फ ट्वेल्व बाट बचे हैं। वो सोचती है कि मैं भी पागल हूँ, कुछ भी बिना सोचे समझे कर देती हूँ, लेकिन जो अभी किया वो भी जरूरी था। उधर थाइम अब कोरिया के घर से जा रहा था। वो उसे मेडिसिन देता है और उसके फोरहेड पर पैच लगाता है और उसे रैन के बारे में कुछ बताता है कि जब वो छोटा था तब से हम साथ हैं। रैन एक डोल को बहुत लाइक करता था, वो हमेशा उसी के साथ सोता था। पता है जिस चीज को रैन लाइक करता था वो मुझे भी पसंद आ जाती थी और मैं उसे किसी भी हालत में हासिल करना चाहता था।
इसलिए वो डोल भी मैं उसे छीनने लगा। आखिर में वो डोल के दो टुकड़े हो गए। फिर भी रैन मुझसे गुस्सा नहीं हुआ और मैं भी बहुत जिद्दी था जो उससे माफ़ी तक नहीं मांगी। लेकिन उस दिन के बाद से रैन हमेशा मुझसे अपनी चीज़ शेयर करने लगा। वो कभी भी किसी चीज़ के लिए नहीं लड़ता है। वो मेरे साथ ऐसे बर्ताव करता था जैसे कुछ हुआ ही नहीं और वो आज तक ऐसा ही है। रैन इतना अच्छा इंसान है, कोई भी गर्ल उसके प्यार में पड़ जाती है। गोरिया कहती है, तुम्हें उससे माफ़ी मांग लेनी चाहिए। थाइम कहता है, मैंने आज तक किसी से सॉरी नहीं कहा। सॉरी कहने से मेरा इमेज खराब हो सकता है। गोरिया हंसने लगती है। वो उसे पुश करते हुए कहती है, तुम्हारा इमेज खराब होगा जो पहले से ही खराब पड़ा है। अब ये दोनों फिर से क्यूट फाइटिंग करने लगते हैं। चुपके से ये सब गोरिया की फैमिली भी देख रही थी। वे सब उन दोनों को साथ में देखकर बहुत खुश थे। तभी कोरिया के घर का डोर गिर जाता है और कोरिया भी उसी के सहारे खड़ी थी, वो भी गिरने वाली होती है, लेकिन थाइम उसे बचा लेता है और कहता है, सच में तुम्हारा घर मिस्टीरियस चीजों से भरा हुआ है, कुछ भी कभी भी गिर सकता है। गोरिया हंसने लगती है। अब थाइम भी घर जाने लगता है। दोनों एक दूसरे को गुड बाय कहते हैं। उधर थाइम के घर पर एक मेड उसकी मोम को टॉवल दिखाती है जो कोरिया ने थाइम को हेल्प करने के लिए यूज किया था और वो उसे लेना भूल गई थी। वो मेड बताती है कि थाइम ने इसे बहुत ही संभाल कर रखा था। उसकी मॉम उन्हें कहती है कि अब थाइम पर हर समय नजर रखवाओ, मैं उसकी हर पल की खबर जानना चाहती हूँ। अगले दिन कोरिया जब स्कूल जाती है तो उसका फोन बंद हो जाता है, इसलिए वो कोई मैसेज देख नहीं पाती। सारे बच्चे फिर से उसे घूर रहे होते हैं। अब वह हैरान थी कि इस बार उसने क्या किया जो सब उसे ऐसे देख रहे थे। तभी वो देखती है कि व्हाइट बोर्ड पर उसकी बार वाली पिक्चर्स लगी है, यानी कोई उस पर नजर रख रहा है जिसने कोरिया की बार की पिक्चर्स और वीडियोस बना रखी है और सब उसे गलत तरीके से देख रहे हैं। अब सब कोरिया को कैरेक्टरलेस समझ रहे हैं। कोरिया तो ये देखकर बहुत ही शॉक्ड थी। तभी थाइम भी वहाँ आ चुका था। वो भी वो फोटोज देखता है। वो तो कोरिया को देखते रह जाता है कि क्या कोरिया ऐसा भी कुछ कर सकती है।
गोरिया की बाहर की पिक्चर्स, वीडियोस किसी ने बना रखी है और सब उसे कैरेक्टरलेस समझ रहे हैं। गोरिया भी ये सब देखकर हैरान थी क्योंकि जैसा इन पिक्चर्स में दिखाई दे रहा है वैसा कुछ तो हुआ भी नहीं। सब के सब गोरिया को गलत समझ रहे थे। थाइम भी वो पिक्चर्स देख लेता है। वो उसे पूछता है, क्या तुम सच में ऐसी हो? मुझे विश्वास नहीं होता। मैं तो तुम्हें इनोसेंट गर्ल समझता था, तुमने ये सब क्यों किया? वो गोरिया पर बहुत गुस्सा करता है। गोरिया भी उसको समझाती है कि जैसा दिख रहा है वैसा कुछ भी नहीं है, तुम्हें विश्वास करना होगा। लेकिन थाइम उन फोटोज के कारण गोरिया को गलत समझने लगता है। वो बहुत ही गुस्से में होता है। वो वहाँ से चला जाता है। बाकी गर्ल्स और स्टूडेंट कोरिया को फिर से टीच करने लगे थे कि तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। गोरिया तो बहुत परेशान हो चुकी थी। वो भी वहाँ से चली जाती है और केविन मैथस भी ये सब देख रहे थे। वे दोनों कुछ सोच रहे होते हैं। अब वे दोनों कोरिया का साथ देने का और सच्चाई पता करने का डिसाइड करते हैं क्योंकि उन्हें कोरिया पर पूरा विश्वास है। और उधर कोरिया और कैनिंग इस बारे में बात कर रही थी। वे दोनों भी उस इंसान को ढूंढना चाहते हैं जिसने ये सब किया है। आखिर वो कोरिया के साथ ये सब कर क्यों रहा है? सब के सब इसी चीज़ से कंफ्यूज हैं।
अब आगे हम देखते हैं कि गोरिया और कैनिंग बार में जाते हैं उस फोटोज की तफ्तीश करने के लिए, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड उन्हें अंदर नहीं आने देती। वो कहता है, इस बार में सिर्फ मेंबर्स का आना ही अलाउड है। वे दोनों उसे बहुत रिक्वेस्ट कर रही होती है। तभी वहाँ से केविन गुजरता है। गोरिया कैनिंग उसे देखकर चौंक जाती है। वो उसे पूछती है कि तुम यहाँ कैसे आ सकते हो? केविन उन्हें प्यार से कहता है, मैं ऑलरेडी यहाँ का मेंबर हूँ और ये जगह बच्चों के लिए नहीं है, इसलिए तुम दोनों को यहाँ से चले जाना चाहिए। तभी कैनिंग उसे कहती है, मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, मैं तुमसे सिर्फ दो साल छोटी हूँ। केविन उसे टीज करते हुए कहता है, इसीलिए तो तुम एक बच्ची हो। कैंग ये सुनकर बहुत चिढ़ जाती है। केविन फिर से उन्हें घर जाने को कहता है और वो अंदर चला जाता है। आगे हम देखते हैं कि थाइम भी एक बार में है। वो कोरिया के कारण बहुत सैड है। मैथस भी उसके लिए वरीड होता है। वो उसे कहता है, तुम्हें कोरिया पर विश्वास करना होगा, वो पिक्चर्स असली नहीं हो सकते। आगे वो बार में सारे कस्टमर को अपनी तरफ से ट्रीट देता है। वहाँ सब बहुत खुश दिख रहे थे, लेकिन थाइम का मूड सुबह से ही ऑफ था। उधर केविन भी बार में होता है। वहाँ वो बार गर्ल से पूछता है कि क्या यहाँ सीसीटीवी कैमरा भी है। वो बार गर्ल उसे बताती है, यहाँ कैमरा तो है, लेकिन डरने की कोई बात नहीं, वो सिर्फ सिक्योरिटी के लिए है, यहाँ किसी की भी प्राइवेसी लीक नहीं की जाती। अब केविन उसे गोरिया वाली पिक्चर दिखाता है और कहता है, फिर ये सब कहाँ से लीक हुई? वो कहती है, इनके बारे में मैं नहीं जानती, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड्स तुम्हें इनकी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। वहाँ के गार्ड्स भी केविन को क्वेश्चन करता देख डर चुके थे। वे उसे वहाँ से जाने को कहते हैं और बार बंद करने का बहाना करने लगते हैं, लेकिन केविन जाने से मना कर देता है। आगे बार की सारी सिक्योरिटी गार्ड्स केविन से फाइटिंग करने लगती है, क्योंकि वे उस फोटोज की कोई भी जानकारी उसे नहीं बताना चाहते थे। अब केविन भी उन सबको अच्छा सबक सिखाता है और बार के ऑलमोस्ट सारे गार्ड्स को मार गिराता है। जब बार के ओनर को ये पता चलता है कि केविन बार में है तो वो वहाँ दौड़ा दौड़ा आता है। वो बहुत डर चुका था। आगे वो केविन को बहुत अच्छे से ट्रीट करने की कोशिश करता है। केविन उसे कोरिया के पिक्चर्स के बारे में पूछता है कि ये सब किसने करवाया, तुमने सिर्फ लोगों की प्राइवेसी लीक नहीं की, उन लोगों का जीना भी चैलेंजिंग बना दिया है, वे किसी को फेस तक नहीं कर पा रहे, तुम्हें पता भी नहीं तुमने कितनी बड़ी गलती की है, अब मुझे सब कुछ सच बताओ। वो माफिया पहले तो सच बताने से इनकार करता है, लेकिन केविन के धमकाने पर, डराने पर उसे सच बता देता है। उधर हम थाइम और मैथस को देखते हैं। मैथस थाइम को लेकर बहुत परेशान होता है और थाइम को तो अब कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लग रही होती। तभी बार में एक बहुत ही ब्यूटीफुल गर्ल की एंट्री होती है। सब उसे देखते रह जाते हैं, इवन मैथस भी। और वो गर्ल थाइम की तरफ जा रही होती है। अब हम देखते हैं कि वो गर्ल कोई और नहीं, कोरिया की फ्रेंड हाना है। अब वो ड्रिंक में कुछ मिला देती है और थाइम के पास जाती है। थाइम तो नशे में होता है, इसलिए वो कुछ भी समझ नहीं पाता। हाना उसे वो ड्रिंक पिला देती है। उसको देखकर लग रहा था कि वो थाइम को फंसाने वाली है या उसके साथ कुछ गलत करने वाली है। मैथस भी दूर से ये देख रहा था। जब तक कि वो कुछ समझ पाता कि हाना क्या करने वाली है, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। हाना थाइम को लेकर वहाँ से गायब हो चुकी थी।
उधर कोरिया कैनिंग के घर पर होती है। कैनिंग उसके लिए नूडल्स बनाती है और दोनों साथ में खाने लगते हैं। कैनिंग के फादर कोरिया को कहते हैं कि ज़्यादा चिंता ना करे और कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो तो वो बेझिझक बोल सकती है। गोरिया उनको थैंक्स कहती है। अब कैनिंग कोरिया से पूछती है कि थाइम और उसके बीच अभी कौन सी प्रॉब्लम्स है और वो इतनी अपसेट क्यों दिख रही है। गोरिया उसे बताती है कि उन फोटोज़ के कारण मैं तो परेशान हूँ ही, लेकिन एक चीज़ और, जब थाइम ने वो फोटोज़ देखी थी तो वो मुझे इन सब का जिम्मेदार समझ रहा था। उसकी आंखों में मुझे दर्द दिखाई दे रहा था। ऐसा लगा जैसा उसका मुझ पर से सारा भरोसा ही उठ गया। उसका दिल टूट चुका है, लेकिन उसने मुझ पर विश्वास तक नहीं किया। इसमें मेरी गलती नहीं है, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। हमें जल्द से जल्द सच्चाई का पता लगाना होगा। अब गोरिया कैनिंग एक दूसरे की हिम्मत बढ़ाते हुए कहते हैं कि वे सच्चाई का पता लगा कर रहेंगे। अब दोनों अपने नूडल्स एंजॉय करती है। उधर हाना थाइम के साथ एक होटल रूम में होती है। थाइम तो बेहोश होता है। हाना जब थाइम के पास जाती है तो वो उस समय भी कोरिया का नाम लेता है, जिसे सुन हाना गुस्से से भर चुकी थी। अब अगले दिन स्टार्ट होता है। गोरिया जब अपने क्लासरूम में जाती है तो वो देखती है कि जैन उसकी स्टडी टेबल को तोड़ रही है। वो उसे रोकती है तो जैन उसे कहती है, तुम्हें पता भी है तुमने जो थाइम के साथ किया है उसके आगे तो ये कुछ भी नहीं है। तुम जब से आई हो F4 में दरारें डाल रही हो। वो बाकी स्टूडेंट को भी गोरिया को बुली करने को कहती है, लेकिन अब कोरिया का रेड कार्ड कैंसिल हो चुका था, इसीलिए सब उसे बुली करने से डर रहे थे। अब जैन थाइम को मैसेज कर पूछती है कि क्या वो कोरिया का रेड कार्ड दोबारा स्टार्ट कर सकता है और रिप्लाई में थाइम यस कहता है। इसका मतलब अब सारे स्टूडेंट कोरिया को बुली कर सकते हैं। हम देखते हैं कि ये मैसेज थाइम ने नहीं हाना ने किए थे और उसी ने कोरिया का रेड कार्ड स्टार्ट करवाया था। वो ये सब करके बहुत खुश दिख रही थी। उधर सारे स्टूडेंट कोरिया को फिर से परेशान करने लगते हैं। वे कोरिया के बैग में एक बाइक की की देखते हैं जो कोरिया की फ्रेंड कैनिंग का होता है। कोरिया उनसे की वापस मांगती है, लेकिन वे सब उसे की नहीं देते और उसे भगाते भगाते स्टेडियम तक लाते हैं। वो बाइक भी उन्होंने वहां ला दी थी। गोरिया उन्हें ये सब करने से रोकती है, लेकिन सब के सब उसका मजाक उड़ाना, उसको टॉर्चर करना स्टार्ट कर देते हैं। गोरिया को परेशान कर सब बहुत खुश हो रहे थे। उधर हम केविन को देखते हैं जो मैथस को बताता है कि बार के ओनर ने उसे बताया है कि इन सब के पीछे एक बिजनेसमैन कृष्णा का हाथ है, लेकिन थाइम कहाँ है। अब मैथस उसे कहता है कि वो तो अपने घर पर होगा, लेकिन रात को वो एक गर्ल के साथ था। वो कोई और नहीं हाना थी। तुम्हें अंदाजा भी नहीं होगा, वो जैसी स्कूल में दिखती है बार में उससे बिल्कुल अलग थी। वो बहुत ही सुंदर लग रही थी। लेकिन तभी उनको हाना के सर नेम पर शक होता है। वे उसकी बायोग्राफी चेक करते हैं और ईयर बुक में उसकी डिटेल्स देखते हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि वो पहले भी उनके साथ स्कूल में पढ़ चुकी है और हाना पहले बिल्कुल अलग दिखती थी। उसने अपना नाम भी कई बार चेंज किया है, जैसे कोरांका और वेडाला और अब हाना। और उस बार के ओनर ने जो कृष्णा के बारे में बताया था वो हाना से कनेक्टेड होता है, क्योंकि हाना उसी बिजनेसमैन की डॉटर है। इसका मतलब हाना ही कोरिया के साथ ये सब करवा रही है, लेकिन वो ये सब क्यों कर रही है और उसने अपना नाम, चेहरा, हर चीज़ उसने चेंज क्यों किया। अब केविन मैथस को थाइम की और भी चिंता होने लगती है, क्योंकि हाना थाइम के साथ कुछ भी कर सकती है। वे थाइम को कॉल भी करते हैं, लेकिन उसका फ़ोन तो हाना के पास था और वो उनका कॉल काट देती है।
अब थाइम को होश आ जाता है। वो अपने आप को होटल रूम में देखकर हैरान था। तभी हाना वहाँ आती है। वो उसे बताती है कि तुमने कल रात बहुत ड्रिंक कर ली थी और मैं तुम्हारी केयर करना चाहती थी। तुम्हें उस समय हेल्प की जरूरत थी, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ ले आई। अब थाइम वहाँ से जाने लगता है। हाना उसे रिक्वेस्ट करती है कि चलो हम पहले साथ में ब्रेकफास्ट करते हैं, लेकिन थाइम तो वहाँ से जाने के लिए बेचैन होता है। उसे बाहर वही वेलिंग मशीन दिखाई देती है, जिसे देख उसे कोरिया की याद आने लगती है। अब वो अपना फोन ढूंढने लगता है, लेकिन हाना बार बार थाइम के पास आकर उसे सेड्यूस करने की कोशिश करती है और कोरिया को भूल जाने को कहती है, पर थाइम उसकी एक भी बात नहीं सुनता और कहता है, तुम्हें हुआ क्या है, तुम ये सब कर क्यों रही हो? अब हाना को गुस्सा आ जाता है। वो कहती है, तुम मेरे लिए इतने कोल्ड हार्टेड क्यों हो? मैं कोरिया से कई गुना बेटर हूँ, फिर भी तुम उस स्टूपिड गर्ल कोरिया को लाइक करते हो। मुझ में क्या कमी है तुम्हें पता भी नहीं, मैंने तुम्हारे लिए कितना कुछ किया है। थाइम ये सब सुनकर हैरान हो चुका था कि आखिर हाना ये सब क्या और क्यों कह रही है। वो हाना से कहता है, मुझे नहीं पता तुम ऐसा क्यों कह रही हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मैं तुम्हें पहले से जानता हूँ, शायद हम पहले भी मिले हैं। अब हाना उसे सब कुछ सच बताती है। अब हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि जब वे प्राइमरी स्कूल में थे तब से हाना थाइम को लाइक करती है, लेकिन थाइम और बाकी बॉयज उसे अगली गर्ल कहते थे। थाइम उसे हमेशा दूर रहता था, उसने कभी भी उसकी फीलिंग्स नहीं समझी। तब से हाना अपने आप से चिढ़ने लगी। उसने थाइम के लिए अपने आप को पूरी तरह से चेंज करने का डिसाइड कर लिया। वो बचपन से ही थाइम की पसंद नापसंद हर चीज जानती है और आगे उसने अपना फेस का प्लास्टिक सर्जरी तक करवाया, अपना नाम भी चेंज कर लिया। उसे विश्वास था कि थाइम अब तो उसे एक्सेप्ट कर ही लेगा, लेकिन जैसे ही वो हाई स्कूल में गई वहाँ कोरिया से मिली। हाना थाइम को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहती थी, लेकिन थाइम तो कोरिया की तरफ खींचता चला गया और हाना की सारी मेहनत, उसका प्लान फ्लॉप होता गया। उसने कोरिया को कभी फ्रेंड नहीं माना, वो उससे हमेशा से नफरत करती है, लेकिन थाइम के लिए उसने कोरिया को फ्रेंड बनाकर रखा था। अब जैसा कि थाइम कोरिया को लाइक करने लगा, हाना इससे बहुत जेलस और गुस्से में थी। उसने कोरिया के पीछे फोटोग्राफर लगा दिए, उसे जानबूझकर कई मुसीबत में डाले ताकि सब उसे गलत समझे, सब कोरिया से नफरत करने लगे और थाइम हाना की तरफ अट्रैक्ट हो सके। ये सारी चीजें हाना थाइम को बता रही होती है। ये सुन थाइम बहुत गुस्से में आ जाता है। वो कहता है, आखिर तुम ये सब कर क्यों रही हो, तुम्हें तो मुझसे नफरत करना चाहिए। अब हाना कहती है, मैंने ये सब तुम्हें पाने के लिए किया, मैं तो सिर्फ तुम्हारा प्यार चाहती हूँ, लेकिन तुम मेरा दर्द प्यार कैसे समझोगे? मैं तुमसे नफरत भी करती हूँ और तुम्हें लाइक भी करती हूँ, लेकिन मैं तुम्हें आज तक अपने दिल दिमाग से निकाल नहीं पाई। थाइम कहता है, मैं तुम्हारी फीलिंग समझ सकता हूँ, क्योंकि मैंने भी किसी से नफरत की थी और फिर वो नफरत प्यार में बदल गया, पता भी नहीं चला। मैं कोरिया की बात कर रहा हूँ, मैंने उस पर विश्वास न करके सबसे बड़ी गलती की, मैंने उसको बहुत हर्ट किया है। और हाँ ना, तुम कितनी भी कोशिश कर लो, कितनी ही चीजें बदल लो, लेकिन तुम कोरिया की जगह कभी नहीं ले सकती। कोरिया तो कोरिया है, तुम उसकी जैसी कभी नहीं बन सकती।
और मैं सिर्फ कोरिया को लाइक करता हूँ। हाना ये सब सुनकर गुस्से में बहुत चिल्लाती है। वो अपने आप को मारने की भी धमकी देती है। अब वो अपने फेस पर कांच मारने वाली होती है और कहती है, शायद इससे लोग मेरा दर्द समझेंगे और सब सोचेंगे कि तुमने एक इनोसेंट गर्ल के साथ कितना बुरा किया। ये चेहरा मैंने तुम्हारे लिए बदला था, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। तुम आज भी पहले जैसे हो। तभी थाइम उसे रोकने की कोशिश करता है, जिससे कांच उसके हाथों पर लग जाती है और उसका हाथ जख्मी हो जाता है, लेकिन वो हाना को बचा लेता है और उसे कहता है, ये सब करने से कुछ नहीं होगा। तुम्हें पता है, दुनिया में हमें सबसे ज्यादा प्यार अपने आप से खुद को करना चाहिए। हाना वहाँ बहुत रोती है, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। अब थाइम अपने फोन में देखता है कि सारे स्टूडेंट कोरिया को कितना बुली कर रहे हैं। इस बार वे कोरिया को पहले से भी ज्यादा टॉर्चर कर रहे हैं। अब थाइम वहाँ से जल्दी से निकलता है ताकि कोरिया को बचा सके। उधर सारे बॉयज कोरिया को बहुत हर्ट कर रहे थे। उन्होंने कैनिंग वाली बाइक भी जला दी थी। कोरिया वहाँ बहुत रो रही होती है। वो उन्हें रोकने की कोशिश भी करती है, लेकिन उसका साथ देने वाला वहाँ कोई भी नहीं था। टीचर भी उन्हें रोकने की कोशिश करती है, लेकिन F4 के रेड कार्ड के आगे किसी की भी नहीं चलती। अब कोरिया सबसे चिल्ला कर कहती है, तुम कितने भी कोशिश कर लो, मैं हार नहीं मानूंगी, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। अब वे बॉयज उसे और भी टॉर्चर करने वाले थे, लेकिन तभी थाइम वहाँ आ जाता है और उसे उन सबसे बचा लेता है। वो उन बॉयज को बहुत मारता है। उन्होंने कोरिया की हालत बहुत बुरी कर दी थी। अब कोरिया को चक्कर आने लगते हैं। थाइम उसे गोद में उठा लेता है और उससे अपनी हर गलती के लिए माफी मांगता है और कहता है, मुझे तुम पर विश्वास करना चाहिए था, ये सब कुछ मेरे कारण हो रहा है। गोरिया वहाँ बहुत रोती है। थाइम उसके लिए बहुत ही गिल्टी फील कर रहा था। बाकी गर्ल्स भी गोरिया की हालत को देखकर उन्हें अपनी गलती का एहसास हो रहा था। वे भी उसके लिए दुखी थी। अब थाइम कोरिया को अपने घर ले जाता है। वहाँ वो सबसे छुपते छुपाते स्टोर रूम में होता है। उसकी मेड उसे सबसे छुपाते हुए फर्स्ट एड किट ला कर देती है। थाइम उन्हें थैंक्स कहता है। ये पहली बार था कि थाइम ने उन्हें थैंक्स कहा हो। वे तो विश्वास ही नहीं कर पाते कि थाइम ने उन्हें थैंक्स कहा। अब आगे थाइम गोरेया उस रूम में रोशनी करने के लिए कई टॉर्च लाइट चलाते हैं, क्योंकि वो मेन लाइट ऑन नहीं कर सकते थे। इससे बाकी लोगों को उनका पता लग सकता था। अब गोरेया कहती है, मुझे विश्वास नहीं होता कि हाना ने मेरे साथ ऐसा किया, वो तो मेरी इतनी अच्छी फ्रेंड थी। कोरिया को बहुत चोट लगी थी। अब थाइम उसकी चोट पर पट्टी करता है। कोरिया उसे कहती है, थोड़ा तो प्यार से करो, क्योंकि थाइम तो अपने कठोर अंदाज में ही उसे ट्यूब लगा रहा था। थाइम उसे कहता है, तुम्हें पता भी नहीं मैं तुम्हें कितने प्यार से ट्यूब लगा रहा हूँ। अब कोरिया उसे थैंक्स कहती है उसे सबसे बचाने के लिए, नहीं तो आज पता नहीं वे सब उसके साथ क्या क्या करने वाले थे। थाइम उसे सॉरी कहता है कि तुम्हें पता नहीं ये सब मेरे कारण हुआ है, तुम्हें मेरे पास्ट के कारण ये सब सफर करना पड़ा। गोरिया उसे कहती है, तुम उसे कितनी बार माफी मांगोगे, उस समय से अब तक तुम मेरे कारण परेशान हो। अब थाइम उसे कहता है, वैसे जो कुछ भी हुआ, हाना ने भले ही गलती की, लेकिन एक चीज उसने बहुत ही अच्छा किया, उसी के कारण मैं तुमसे मिल पाया। जिस लड़की के हमेशा बाल उखड़े रहते थे, ना कोई मेकअप ना कोई शो ऑफ करती थी। गोरिया कहती है, क्या तुम मुझे क्रिटिसाइज कर रहे हो?
थाइम कहता है, बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हारी तारीफ़ कर रहा हूँ, क्योंकि तुम सबसे अलग हो, तुम्हारे जैसा कोई भी नहीं, तुम्हें पता भी नहीं मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। गोरिया साई फील करने लगती है, वो कहती है, तुम भी कुछ भी कह रहे हो। अब थाइम उसे अपना ख्याल रखने के लिए बहुत लेक्चर देता है, लेकिन कोरिया कुछ भी नहीं सुनती, क्योंकि वो सो चुकी थी। थाइम उसे सोता देख बहुत खुश था, वो उसे अपने पास लाकर सुलाता है। थाइम अब कोरिया के कारण बहुत खुश था। अब अगला दिन स्टार्ट हो चुका था। गोरिया जब उठती है तो वो डर जाती है, क्योंकि वो अभी भी थाइम के घर पर थी। अब एक हेल्पर उसके पास आती है, उसे उसकी स्कूल ड्रेस देती है। आगे वो उसे बताती है कि थाइम ने उसके लिए ये सारी बाइक खरीदी है, तुम्हें जो पसंद आए वो ले सकती हो। गोरिया तो ये देखकर हैरान हो जाती है, वो बहुत कंफ्यूज भी थी। तभी थाइम उसे कॉल करता है, वो उसे कहता है, तुमने कौन सा चुना, अब तुम बिल्कुल भी चिंता मत करना, मैं अब उन सारी मेरी गलतियों को ठीक करने में लगा हूँ जिसके कारण तुम दुखी हो। गोरिया कहती है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो, ये सब मेरे लिए बहुत ही अनएक्सपेक्टेड है। लेकिन थाइम की जिद के आगे गोरिया को झुकना ही पड़ता है। उधर थाइम गोरिया के फादर का लोन भी चुका देता है और उसकी बाहर वाली पिक्चर्स वीडियोस डिलीट करवा देता है और बाकी मैथस उन बॉयज को अच्छे से पनिशमेंट देता है जिन्होंने कोरिया को इतना हर्ट किया था। केविन मैथस थाइम सब किसी न किसी तरीके से कोरिया की हेल्प कर रहे थे। अब केविन कोरिया को हाना की सारी डिटेल्स उसकी बायोग्राफी बताता है जो कोरिया को पता नहीं था। अब हम देखते हैं कि हाना अब स्कूल छोड़कर जा रही है, वो बहुत अपसेट है। तभी कोरिया भी वहाँ पहुँच जाती है, उसे रोकती है और कहती है, क्या तुम मुझे बिना कुछ कहे ही यहाँ से चली जाओगी? हाना तो अपनी करनी पर बहुत दुखी थी, वो अपना मुंह तक गोरिया को दिखा नहीं पाती और कहती है, मेरे पास तुम्हें कहने के लिए कुछ भी नहीं है। गोरिया कहती है, लेकिन मेरे पास है, तुमने जो भी किया वो बहुत ही बुरा था, मुझे तो कभी भी एहसास तक नहीं हुआ कि तुम एक फ्रेंड बनने का फेक एक्टिंग कर रही थी, मुझे वो सारी फीलिंग असली लग रही थी। लेकिन जाते हुए मैं तुमसे एक ही चीज कहना चाहती हूँ, जहाँ भी जाओ अच्छे से रहना, अपना ख्याल रखना। ये सब कहते कहते गोरिया बहुत इमोशनल हो चुकी थी। अब हाना वहाँ से चली जाती है। गोरिया अपने लॉकर में देखती है हाना ने उसके लिए लॉकर में सोया मिल्क रखा है जो एक टाइम उन दोनों ने साथ में पिया था। वो हाना के लिए वहाँ बहुत रोती है। थाइम भी ऊपर से ये देख रहा था कि कोरिया कितनी अपसेट है। आगे हम देखते हैं कि कोरिया क्लासरूम में अपसेट बैठी है। बाकी गर्ल्स कोरिया से माफी मांगने आती है क्योंकि वे अपनी गलती पर बहुत दुखी थी, लेकिन उनके मुंह से सॉरी निकल नहीं रहा था। तभी थाइम भी वहां आ जाता है और कोरिया के साथ खड़ा हो जाता है। वो उनसे कहता है, तुम लोग फिर से कोरिया को तंग करने आ गई। वे गर्ल्स कहती है, नहीं नहीं, तुम गलत सोच रहे हो। अब थाइम जोर से बोलते हुए एक अनाउंसमेंट करता है कि अब कोई भी कोरिया को टीच बुली कुछ नहीं कर सकता। गोरिया अब मेरी गर्लफ्रेंड है और जिसने भी इसे तंग किया उसकी हालत मैं ठीक करूंगा। यानी थाइम अब कोरिया को हमेशा प्रोटेक्ट करेगा, उसका ख्याल रखेगा। गोरिया और बाकी सारे स्टूडेंट ये सुनकर शॉक्ड होते हैं। बाकी गर्ल्स तो कोरिया से बहुत जेलस हो रही होती है।
गोरिया थाइम से पूछती है, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड कब बनी? झूठी अफवाहें मत फैलाओ। ये सब कुछ भी सोचने लगेंगे। थाइम कहता है, तुम्हें तो कल रात कहा था कि अब तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनने के लिए तैयार हो। मैंने तुमसे कल रात को उस रूम में जब हम दोनों साथ थे, तुम मेरे पास सोई थी, तब पूछा था और तुमने हाँ कहा था। गोरिया कहती है, मैं उस समय नींद में थी और नींद में किसी को कुछ पता नहीं चलता कि वो क्या कह रहा है। अब गोरिया कहती है, तुमने क्या क्या मेरे साथ किया था? मुझे डर लग रहा है, सच सच बताओ, कुछ भी मत छुपाना। दरअसल रात को करवट लेते हुए गोरिया और थाइम ने दोबारा किस कर लिया था। ये बात थाइम उसे बता नहीं पा रहा था। वो कहता है, मुझे शर्म आ रही है, मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा कि कल रात हमारे बीच क्या क्या हुआ था। ये सब बाकी स्टूडेंट भी सुन रहे थे। सब के सब उन दोनों से बहुत जेलस थे। गोरिया थाइम से बार बार पूछती है, मुझे जानना है तुमने मेरे साथ रात को क्या क्या किया था, लेकिन थाइम उसे नहीं बताता। वो शर्माते हुए वहाँ से जाने लगता है। लेकिन कोरिया और थाइम की फाइटिंग नहीं रुकती। वे दोनों बहुत लड़ रहे होते हैं। केविन मैथस ये देखकर बहुत खुश थे। वे कहते हैं, अब तो शायद इनकी फाइटिंग कभी खत्म नहीं होगी, हर रोज ये दोनों लड़ेंगे। तभी रैन भी वहाँ आ जाता है। वो फ्रांस से यहाँ आ चुका है। सब ये देखकर हैरान थे। रैन उन दोनों की फाइटिंग देखकर कहता है, तुम दोनों आज तक पहले जैसे ही हो, बच्चों की तरह फाइटिंग करने में लगे हो। गोरिया तो रैन को देखकर खुश भी और कंफ्यूज दोनों थी और रैन गोरिया को ही देखे जा रहा था। थाइम भी उसके आने से बहुत हैरान था कि रैन फ्रांस से इतनी जल्दी कैसे आ सकता है।
देखा, थाइम अनाउंस कर देता है कि कोरिया उसकी गर्लफ्रेंड है, कोई भी अब उससे पंगा नहीं ले सकता। इसी बात पर दोनों फाइटिंग करने लगते हैं और अब रैन भी थाईलैंड आ चुका है। वो दोनों को देखकर कहता है, तुम दोनों अब तक पहले की तरह हो, हमेशा लड़ते रहते हो। लेकिन रैन अब बहुत बदला बदला लग रहा था। अब आगे हम देखते हैं कि थाइम की मोम अपने बिजनेस की मीटिंग कर रही है। आगे वो टिया को अपने पास बुलाती है और उसे पूछती है कि थाइम के स्कूल में सब कुछ ठीक चल रहा है या नहीं, वहाँ कुछ गड़बड़ तो नहीं है ना। टिया उनको कहती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, थाइम ने स्कूल को अच्छे से संभाल रखा है, वो हर चीज़ को अच्छे से मैनेज कर रहा है। अब उसकी मॉम उसे कई पिक्चर्स दिखाती है जो थाइम और कोरिया की थी और पूछती है, क्या तुम इस लड़की को जानती हो, मुझे सच सच बताना। टिया वो पिक्चर देखकर कहती है, ये तो बस नॉर्मल सी पिक्चर्स हैं, थाइम किसी न किसी की हेल्प तो करता रहता है, मैं इस गर्ल को नहीं जानती। तभी वो अगले पेज पर देखती है कि वहाँ उसकी और कोरिया वाली पिक्चर भी होती है। वो अब समझ जाती है कि उसकी मॉम को थाइम कोरिया और उसके बारे में सब कुछ पता चल चुका है, वो अब किसी को भी नहीं छोड़ेगी। अब उसकी मॉम उसे कहती है, ये लड़की थाइम के कुछ ज़्यादा ही पास नहीं आ रही, तुम आज ही थाईलैंड वापस जाओगी और तुम्हें थाइम और कोरिया के किस्से को ख़त्म करना है। जिस चीज़ को जहाँ होना चाहिए वहाँ उसे सेट करके आना। थाइम की मोम बहुत कोल्ड हार्टेड है। वो कोरिया को उसकी गरीबी से जज कर रही होती है। वो नहीं चाहती कि कोरिया और थाइम साथ हो और कोई मिडिल क्लास गर्ल उनकी फैमिली का मेंबर बने। वो टिया को कहती है, याद रखना मुझे थोड़ी सी भी चेंजेस पसंद नहीं है, सब कुछ मेरे हिसाब से मेरी मर्जी से चलना चाहिए।
आगे हम गोरिया को देखते हैं जो फ्लावर शॉप पर होती है। वहाँ उसके ओनर उसे प्यार से कहते हैं, तुम्हें पता है ना, ट्यूलिप फ्लावर फ़र्स्ट लव का सिंबल होता है, जो सबसे ज़्यादा रोमांटिक होता है। फ़र्स्ट लव में बहुत पेन, बहुत सी यादें और रोमांस होता है, जो गोरिया तुम पर बिल्कुल सेट हो रहा है, क्योंकि रैन तुम्हारा फ़र्स्ट लव अब वापस आ चुका है। उसके ओनर और कैनिंग कोरिया को बहुत टीज कर रहे होते हैं, लेकिन कोरिया बहुत ही कंफ्यूज थी। वो उनको बताती है कि रैन अब पहले जैसा नहीं है। हम देखते हैं जब रैन स्कूल में आया था, वो कोरिया से कुछ ज़्यादा ही प्यार से बात कर रहा था और कह रहा था, कहीं मैंने ज़्यादा देर तो नहीं लगा दी। गोरिया उसके बिहेव से बहुत कंफ्यूज हो गई थी और थाइम रैन को रोकते हुए कहता है, ज़्यादा मत सोचो, गोरिया अब मेरी है, ये मेरी गर्लफ्रेंड है। और गोरिया थाइम से फिर से कहती है, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ, तुम दूसरों को कंफ्यूज मत करो। रैन कोरिया को कंग्रेचुलेट करता है और कहता है, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे और थाइम के लिए बहुत खुश हूँ। अब ये सारे फ्रेंड यानी F4 पार्टी करने चले जाते हैं। रैन का बिहेव पहले से बहुत चेंज लग रहा था, इसीलिए कोरिया उसी टाइम से रैन के लिए परेशान थी। वो कैनिंग को कहती है, मैं क्या करूँ, मैं उससे मिलना चाहती हूँ, पूछना चाहती हूँ कि उसका सफ़र कैसा था, वो अब ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है। कैनिंग उसे एक आइडिया देती है कि तुम रैन से उसके हैंकी देने के बहाने मिल सकती हो और जान सकती हो कि आखिर उसके साथ हुआ क्या है, वो पहले से अलग क्यों लग रहा है। अब कोरिया अपने फ़ोन में देखती है कि F4 के सारे मेंबर पार्टी करने में लगे हैं। उनके बीच रैन भी था और वो भी गर्ल्स के बीच एंजॉय कर रहा था। ये पहली बार था कि रैन इतना बदल गया। गोरिया तो सोच में पड़ जाती है कि रैन इस हद तक कैसे जा सकता है, कहाँ वो गर्ल्स से, पार्टी से, इन चीज़ों से दूर रहता था, लेकिन अब वो अलग ही इंसान है। वो रैन को वहाँ देखकर बहुत हैरान थी। तभी उसका फ़ोन बंद हो जाता है क्योंकि गोरिया का फ़ोन बहुत पुराना और टूट भी चुका है। अब आगे गोरिया अपने स्कूल के असेंबली में होती है। वहाँ वो बहुत ही परेशान दिख रही थी क्योंकि उसका फ़ोन अभी तक बंद ही था। स्कूल के प्रिंसिपल वहाँ स्पीच दे रहे थे। तभी वहाँ आवाज़ आती है, गोरिया मेरी गर्लफ्रेंड मीटिंग हॉल के साइड में जल्दी से मुझसे मिलो। गोरिया ये सुनकर हैरान थी। तभी वो देखती है कि थाइम सबके सामने स्टेज पर ये सब बोल रहा है। सारे स्टूडेंट्स की नज़र कोरिया पर थी। अब थाइम कहता है, तुम्हें सुनाई नहीं देता, देखो प्रिंसिपल को तुम वेट मत कराओ, उन्हें भी अपना काम करना है, जल्दी से मुझसे मिलने आओ। गोरिया ये सब सुनकर बिल्कुल शॉक्ड हो गई थी क्योंकि थाइम उससे मिलने के लिए कुछ भी कर सकता है, उसे लोगों की सोच से फ़र्क नहीं पड़ता। अब गोरिया थाइम से मिलने जाती है। वहाँ थाइम गोरिया को डांटते हुए कहता है, तुमने मेरे कॉल्स क्यों नहीं उठाए? तुम्हें पता भी है मैंने तुम्हें कितने कॉल्स किए हैं, जरा देखो मेरे फ़ोन को, 83 कॉल्स, और तुमने एक बार भी कॉल नहीं किया। अब गोरिया कहती है, इसमें मेरी गलती नहीं है, मेरा फ़ोन पहले से ही ख़राब है, तो मैं क्या करती। अब थाइम कहता है, डोंट वरी, मैं तुम्हारे लिए एक फ़ोन लाया हूँ। वो कोरिया को एक सेल फ़ोन देता है, लेकिन कोरिया लेने से मना कर देती है। थाइम कहता है, तुम्हें ये लेना ही होगा, मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब तुम मेरा कॉल नहीं उठाती।
आगे वो कहता है, अगर तुम ये फ़ोन नहीं लोगी तो मैं ये फ़ोन फ्लोर पर रख दूंगा, तब देखना कोई दूसरा इंसान इस फ़ोन को तोड़ देगा या ले लेगा। अब कोरिया को उसकी जिद के आगे झुकना ही पड़ता है और वो फ़ोन लेने के लिए मान जाती है। अब थाइम उसे कहता है, इस सैटरडे को हम फिर से डेट पर चलेंगे, तैयार रहना, इस बार ये F4 के डिज़ाइन का होगा। गोरिया उसे मना करने लगती है कि मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाने वाली, पर थाइम उसकी एक भी नहीं सुनता और कहता है, मैं तुम्हारी कोई भी बात नहीं सुनने वाला, तुम्हें मेरी बात माननी होगी और हम दोनों साथ में सैटरडे को डेट पर जरूर जाएंगे, मैं तुम्हें कॉल पर टाइम और जगह बता दूंगा। और वो केविन से बात करते हुए वहाँ से जाने लगता है। गोरिया तो थाइम से बहुत परेशान हो जाती है। अब आगे वो टेरेस पर जाती है। वहाँ वो सिर्फ रैन के बारे में सोच रही थी। वो उसे हैंकी देने के बहाने बात करने आई थी। वहाँ उसे रैन दिखाई नहीं देता। वो वहाँ से जाने ही वाली थी, तभी रैन पीछे से आता है और कहता है, तुम आज भी टेरेस पर छुपने आती हो, तुम बिल्कुल नहीं बदली। अब कोरिया उसे कहती है, मुझे विश्वास नहीं था कि तुम यहाँ आओगे, पता नहीं मुझे तुम पहले से अलग लग रहे हो, क्या तुम अब ड्राइंग नहीं करते? रैन उसे कहता है, मेरा स्केचबुक खो चुका है इसलिए मैं ड्राइंग नहीं कर रहा। आगे वो पूछता है, तुम्हें थाइम के साथ डेट पर कैसा लग रहा है, क्या वो तुम्हें अच्छे से ट्रीट करता है? गोरिया कहती है, थाइम और मैं कोई भी डेट नहीं कर रहे, सब हमें गलत समझ रहे हैं, मैं उसके साथ किसी भी रिलेशनशिप में नहीं हूँ। अब रैन कहता है, कोई बात नहीं, हम फ्रेंड्स तो रहेंगे। गोरिया कहती है, हाँ हम हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे। तभी रैन उसे प्यार से कहता है, अगर तुम चाहो तो हम फ्रेंडशिप से आगे बढ़ सकते हैं, यानी हम दोनों भी डेट कर सकते हैं, वो भी किसी को बिना बताए, यानी थाइम से छुपकर। मुझे थाइम से कोई प्रॉब्लम नहीं है। गोरिया सुनकर शॉक्ड हो जाती है। वो सोचती है, रैन कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा है। तभी रैन उस पर हंसने लगता है और कहता है, मैं तो मजाक कर रहा था, क्या तुमने सच मान लिया था? गोरिया बहुत कंफ्यूज हो चुकी थी। वो उसकी हैंकी उसे वापस करती है और वहाँ से जाने लगती है। रैन उसे कहता है, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, तुमने इसे अब तक संभाल कर रखा था। आगे वो कहता है, हमें किसी भी कीमती चीज़ का देर से रियलाइज़ क्यों होता है, कहीं मैंने ज़्यादा देर तो नहीं कर दी, कहीं मैंने किसी को खो तो नहीं दिया। वो इनडायरेक्टली गोरिया से कह रहा था कि मैंने कहीं तुम्हें खो तो नहीं दिया। रैन को भी गोरिया से प्यार हो गया था, इसीलिए वो कह रहा था कि शायद मैंने देर कर दी, तुम थाइम के पास चली गई। पर कोरिया तो बहुत कंफ्यूज हो चुकी थी। वो फ्लावर शॉप पर होती है। वहाँ उसके ऑनर कहते हैं, वो तुम्हें इनडायरेक्टली सेड्यूस कर रहा था, पर मैं तो अब बूढ़ा हो चुका हूँ, मैं तुम्हारी ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकता। कैनिंग उसे कहती है, मैं तो तुमसे बहुत जेलस हूँ, दो दो लड़के तुम्हारे प्यार में पागल हैं। पहला रैन, वो जब भी तुम्हारे पास आता है तुम्हारे दिल की धड़कनें तेज हो जाती है, और दूसरा थाइम, जो तुम्हें किसी न किसी चीज़ से परेशान करता रहता है, लेकिन दोनों तुमसे बहुत प्यार करते हैं। अब कोरिया कहती है, मैं क्या करूँ, मैं बहुत कंफ्यूज हो चुकी हूँ और आप सब मुझे टीज करने में लगे हैं। कैनिंग पूछती है, तो तुम परेशान क्यों हो? अब कोरिया उन्हें बताती है, मैं किसी भी डेट पर नहीं जाना चाहती, लेकिन अगर मैं थाइम को मना करूंगी तो फिर से किसी मुसीबत में फंस जाऊंगी।
कैनिंग उसे कहती है, मेरे पास एक आइडिया है, मैं अपने बॉयफ्रेंड टेस्ला के साथ इस सैटरडे को जू घूमने जा रही हूँ। अगर तुम चाहो तो तुम भी थाइम के साथ आ सकती हो, हम दोनों वहाँ साथ में रहेंगे तो थाइम तुम्हें ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। गोरिया को ये प्लान अच्छा लगता है। अब वो थाइम को कॉल करके ये सब बताती है। थाइम ये सुनकर बिल्कुल हैरान हो जाता है और कहता है, तुम भी बच्चों जैसी बातें कर रही हो, तुम कैनिंग के साथ डेट पर जा रही हो या मेरे साथ? और कोई डेट पर जू में घूमने जाता है क्या, वो भी एनिमल्स के बीच में? मैं ऐसी जगह कभी नहीं जा सकता। केविन मैथस तो उनकी बातें सुनकर एंटरटेन हो रहे थे और कह रहे थे, इनकी फाइटिंग कभी ख़त्म नहीं हो सकती, हमेशा लड़ते रहते हैं। अब गोरिया कहती है, तुम नहीं जाना चाहते तो मत जाओ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब वो फ़ोन रख देती है। उसके ऑनर कहते हैं, तुम लोगों की फाइटिंग कभी ख़त्म नहीं होती क्या? तभी थाइम कोरिया को फिर से कॉल करता है। शॉप के ओनर कोरिया को बबल शीट देते हैं और कहते हैं, प्लीज़ थाइम से थोड़ा सा प्यार से बात करो, क्या पता वो मान जाए, और ये बबल शीट तुम्हारा गुस्सा उतारने में हेल्प करेगा। अब थाइम उसे कहता है, मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ, लेकिन तुम्हें एक चीज़ करना होगा। गोरिया पूछती है, क्या? थाइम कहता है, मैं जो बोलूँगा वो रिपीट करना और मुझसे प्यार से रिक्वेस्ट करो, तभी मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। अब कोरिया उसकी बातों को रिपीट करती है कि मिस्टर थाइम, आप बहुत हैंडसम हो, सबसे कूल हो, क्या आप मेरे साथ जू में घूमना चाहेंगे? सब उनकी बातों पर बहुत हंस रहे थे, पर कोरिया बहुत ही गुस्से में थी, उसे ना चाहते हुए भी ये सब कहना पड़ रहा था। अब लास्ट में थाइम कहता है, मेरे लिए म्याऊं म्याऊं करो। गोरिया अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए बोलती है, म्याऊं म्याऊं। ये सुन थाइम को बहुत अच्छा लगता है। केविन मैथस तो कहते हैं, थाइम कभी नहीं सुधर सकता, वो गोरिया को कितना टीज कर रहा है। गोरिया तो सोच रही थी, मैं भी कहाँ फंस गई, मैं इसके साथ कहीं जाना भी नहीं चाहती, फिर भी इसे साथ चलने के लिए मना रही हूँ, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। अब रन थाइम को कहता है, अगर तुम गोरिया के साथ नहीं जाना चाहते तो मैं जा सकता हूँ, वैसे भी जो घूमे हुए बहुत दिन हो चुके हैं। पर थाइम उसे कहता है, डोंट वरी, मैं गोरिया के साथ चला जाऊँगा, गोरिया अब तुम तैयार रहना। गोरिया तो थाइम के कारण बहुत गुस्से में आ चुकी थी। वो कैनिंग से कहती है, वो पैसे वाला है तो क्या मेरे ऊपर अपना हुक्म चलाएगा, मुझे ना चाहते हुए भी उसकी हर बात क्यों माननी पड़ती है। पर कैनिंग भी उसे म्याऊं म्याऊं कह के टीज करने लगी थी। अब आगे वहाँ थाइम की सिस्टर टिया आती है, जो गोरिया को साथ में लेकर जाती है। गोरिया उनको थाइम के बारे में सब कुछ बताती है और कहती है, पता नहीं अब थाइम मुझे कितना परेशान करने वाला है, मुझे तो अभी से ही डर लग रहा है। टिया उसे समझाती है कि चिंता मत करो, सब कुछ अच्छा होगा, और अगर तुम्हें कोई भी परेशानी हो तो बेझिझक मुझे बता देना, मैं उसे सॉल्व कर दूंगी। गोरिया कहती है, मुझे लग रहा है आप किसी चीज़ की चिंता में हैं। दरअसल टिया तो गोरिया और थाइम के लिए चिंता में थी, क्योंकि उसकी मॉम उनके साथ कुछ भी कर सकती है, वो उनको साथ में नहीं देखना चाहती। और यहाँ टिया अपनी मॉम का ऑर्डर नहीं मानती, वो तो गोरिया को थाइम के साथ आगे बढ़ने के लिए कहती है।
अब कोरिया टिया से रैन के बारे में डिस्कस करती है कि पता नहीं वो अब पहले से चेंज हो चुका है, क्या ये सही है? टिया उसे समझाती है, ये तो नॉर्मल सी चीज़ है, टाइम के साथ कोई भी बदल सकता है। जैसे आज थाइम को देखो, जब से तुम थाइम की लाइफ में आई हो वो बहुत बदल चुका है, वो दूसरों की फीलिंग समझने लगा है। मुझे पता है ये तुम्हारे लिए थोड़ा टफ है क्योंकि तुम इन सब चीज़ों से पहली बार गुजर रही हो। लाइफ में कई टास्क ऐसे आएंगे जो तुम्हें बदल भी सकते हैं, तुम पर कई अफेक्ट करेंगे, लेकिन तुम्हें डरना नहीं है। याद रखो दुनिया में सबसे पावरफुल चीज़ है लव, इसे तुम किसी भी ट्रबल से बाहर निकल सकती हो। गुड़िया कहती है, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, और बाकी थाइम अगर मुझे बुली करेगा तो उसको तो आप टीच कर ही दोगे। टिया कहती है, ऑफ कोर्स मैं उसे ज़रूर लेसन सिखाऊंगी, यानी पनिशमेंट दूंगी। टिया और गोरिया वहाँ अपनी सारी फीलिंग डिस्कस कर रहे थे क्योंकि वो दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स बन चुके हैं। अब गोरिया उनकी कार से रास्ते में उतर जाती है। वो अपने फ़ोन में कैनिंग का मैसेज देखती है जिसमें उसने लिखा था कि हम सैटरडे को एक बजे जू में जाएंगे। अब कोरिया देखती है रैन हमेशा की तरह डिस्प्ले बोर्ड पर मीरा की फ़ोटो देख रहा है। वो मीरा के लिए बहुत सैड दिख रहा था। अब गोरिया रैन के पास जाती है और उसे पूछती है, क्या तुम मुझे सच सच बताओगे तुम्हारा फ्रांस का ट्रिप कैसा रहा? रैन कहता है, जैसा तुमने सोचा होगा फ्रांस जैसा सुंदर दिखता है वैसा ही ट्रिप था। गोरिया कहती है, मैं मीरा के बारे में पूछ रही हूँ, क्या वो तुमसे मिली थी? रैन उसे प्यार से कहता है, तुम मेरी कितनी चिंता कर रही हो, वैसे मैं मीरा से मिला था, वो मुझे देखकर खुश भी थी, और तुम्हारा थैंक्स, तुमने मुझे वहाँ जाने को कहा, मुझे उस प्रॉब्लम से सामना करने की हिम्मत दी। मैं अब इस बात से बहुत खुश हूँ कि मैं उस प्रॉब्लम से भागा नहीं बल्कि उसका सामना किया। गोरिया हैरानी से कहती है, क्या सच में तुम खुश हो? अंदर से तो रैन बहुत उदास लग रहा था। मीरा और उसके बीच क्या हुआ है, फ्रेंड्स में मीरा ने उसे क्या कहा, ये सब रैन गोरिया को नहीं पता था। वो गोरिया से पूछता है, तुम अपनी लाइफ के बारे में बताओ, क्या सब कुछ ठीक है? गोरिया कहती है, बिल्कुल नहीं, हमेशा की तरह बोरिंग। अब रैन कहता है, नहीं ये सच नहीं है, अब तुम्हारी लाइफ पहले से बदल चुकी है, तुम्हारी लाइफ कलरफुल होने लगा है। अब रैन उसके शूज़ को देखता है। गोरिया ने अपने शूज़ को अच्छे से टाई नहीं किया था। रैन उसे ठीक करता है और कहता है, तुम नहीं बदली, तुम्हारी हैबिट्स आज भी सेम है, क्या तुम सच में पहले जैसी हो? क्योंकि अब मैं पहले जैसा नहीं हूँ। रैन फिर से गोरिया को इनडायरेक्टली अपने दिल की बात कह रहा था। गोरिया ये सुनकर अंदर से बहुत घबरा जाती है। उसकी बस भी वहाँ आ चुकी थी, वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन जाते समय गोरिया का सेलफोन रास्ते में ही गिर जाता है, जिसे रैन देख लेता है। वो उसे अपने पास रख लेता है। अब गोरिया अपने घर पर थी। वो रैन और थाइम दोनों के कारण परेशान दिख रही थी। तभी वहाँ उसका ब्रदर आता है। थाइम ने गोरिया से बात करने के लिए उसके फोन पर कॉल किया था। थाइम उससे पूछता है, तुम इतनी टेंस क्यों हो, मेरा कॉल क्यों नहीं उठा रही? अब गोरिया अपना फ़ोन चेक करती है। उसे एहसास होता है कि फ़ोन जरूर रास्ते में गिर चुका है। जब वो रास्ते में रैन से मिली थी, वो थाइम को कहती है, शायद मेरा फ़ोन फ्लावर शॉप में रह गया। थाइम कहता है, मुझे तुम पर शक हो रहा है, क्या तुम सच कह रही हो? गोरिया उसे ये नहीं बताती कि वो रैन से मिली थी, बल्कि कहती है, मैं तो फ्लावर शॉप से सीधा घर पर आई हूँ, मैं कहीं भी नहीं रुकी थी, ना किसी से मिली थी। अब थाइम कहता है, चलो कोई बात नहीं, अब ये बताओ हम जू किस टाइम जाने वाले हैं?
गोरिया उसे वहाँ जाने का टाइम बताती है और कहती है, प्लीज़ अगर मैं लेट हो जाऊँ और कल बारिश आ जाए तो वहाँ भीगने मत लग जाना, किसी जगह पर बैठ जाना जहाँ तुम गिल्ले ना हो पाओ। थाइम कहता है, तुम्हें टाइम पर आना ही होगा, नहीं तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हें लेट होने की कीमत तो चुकानी होगी। आगे गोरिया अपने ब्रदर से पूछती है, तुम्हें ये नया फ़ोन कहाँ से मिला? उसका ब्रदर कहता है, ये मुझे थाइम ने दिया, मुझे क्या मोम डैड को भी दिया है। गोरिया ये सुनकर चौंक जाती है। वो और भी ज़्यादा परेशान हो गई थी कि थाइम मेरी और मेरी फैमिली की इतनी केयर क्यों कर रहा है, वो हमेशा क्रेजियस थिंक करता रहता है, अब पता नहीं कल क्या होगा। आगे हम रैन को देखते हैं जो पेंटिंग कर रहा होता है, लेकिन वो बहुत ही उदास है और किसी चीज़ से बहुत परेशान होता है। तभी वहाँ थाइम आता है। वो जिम में कोरिया के साथ जाने के लिए बहुत ही एक्साइटेड था। वो रैन से पूछता है, मुझे बताओ एक नॉर्मल इंसान कैसे कपड़े पहनता है, मुझे कौन सी ड्रेस पहननी चाहिए, ये ग्रीन वाली या वाइट वाली? थाइम ड्रेस के लिए बहुत ही कंफ्यूज था। वो कभी विंटर के तो कभी समर के कपड़े चूज कर रहा था। रैन उस पर हंसने लगता है और कहता है, तुम सच में बहुत ही एक्साइटेड हो, कोरिया के लिए कितने सीरियस हो। थाइम उसके पास जाता है और कहता है, तुम्हें क्या हुआ है, जब से तुम फ्रांस से आए हो तुम्हारे चेहरे पर स्माइल मुश्किल से ही आती है, तुम्हारे साथ कुछ तो हुआ है जिससे तुम बहुत परेशान हो, लेकिन तुम अपनी परेशानी किसी को क्यों नहीं बता रहे? पर रैन उसे कुछ नहीं बताता और टॉपिक चेंज करते हुए कहता है, चलो मैं तुम्हारे लिए ड्रेस चूज करता हूँ। आगे जैसे ही रैन सोफे से उठता है, थाइम वहाँ देखता है कि वहाँ कोरिया का फ़ोन रखा हुआ है। अब रैन थाइम से कहता है, चलो अच्छा हुआ ये तुमने देख लिया, ये फ़ोन कल कोरिया से रास्ते में गिर गया था जब वो मुझसे मिली थी, मैं इसे वापस करने वाला था, लेकिन अब तुम वापस कर देना। ये सुनकर थाइम को बहुत दुख होता है क्योंकि कोरिया ने उससे झूठ बोला कि वो रास्ते में किसी से भी नहीं मिली थी, आखिर उसने सच क्यों नहीं बोला। अब हम कोरिया को देखते हैं, वो तैयार होने में बहुत कंफ्यूज हो रही थी और वो कई सेफ्टी टूल भी अपने साथ रख रही थी ताकि थाइम से बच सके। उसका ब्रदर उसे कहता है, तुम डेट पर जा रही हो ना कि किसी वॉर में। आगे वो कोरिया को समझाता है, तुम नेचुरली ही बहुत खूबसूरत हो, तुम्हें किसी टाइप की मेकअप की जरूरत नहीं। गोरिया उसको थैंक्स कहती है। उसका ब्रदर कहता है, चाहे कुछ भी हो अपने आप पर विश्वास रखना, तुम अपने आप ही कॉन्फिडेंस फील करोगी और ज़्यादा ओवर थिंक मत करो। अब दोपहर के एक बज चुके थे। थाइम जू में सबका वेट कर रहा था। तभी कोरिया भी वहाँ पहुँच जाती है और उसे कहती है, कहीं तुम फिर से मुझ पर गुस्सा तो नहीं होना, क्योंकि मैं फिर से लेट आई हूँ। थाइम कहता है, बिल्कुल नहीं, मैं गुस्सा नहीं हूँ। थाइम कोरिया को देखता रह जाता है क्योंकि वो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही थी। वो धीरे से कहता है, तुम्हारी आउटफिट यानी ड्रेस बहुत अच्छी है। गोरिया भी कम नहीं थी, वो उसे कई बार पूछती है, तुमने क्या कहा, एक बार दोबारा कहना, यहाँ बहुत शोर है ना, इसलिए मैं सुन नहीं पाई। थाइम उसे रिपीट करता है और गुस्से में कहता है, तुम चाहती क्या हो, पता है मैं कितने देर से यहाँ हूँ और अब तक कोई भी यहाँ नहीं आया। गोरिया उसे शांत कराते हुए कहती है, प्लीज़ इन चीज़ों के लिए मुझे माफ़ करना, कैनिंग और उसका बॉयफ्रेंड आते ही होंगे और प्लीज़ आज यहाँ किसी पर भी गुस्सा मत करना, मैं कैनिंग को उदास नहीं देख सकती, वो मेरे लिए मेरी सिस्टर की तरह है।
थाइम कहता है, तुम्हें क्या लगता है मैं एक पागल हूँ जो हमेशा लड़ता रहता है? गोरिया कहती है, तुम गलत समझ रहे हो। तभी कैनिंग और उसका बॉयफ्रेंड टेस्ला भी वहाँ आ जाते हैं। टेस्ला उनका मजाक बनाते हुए कहता है, तुम दोनों कौन सा गेम खेल रहे हो, एक दूसरे को समझाने में लगे हो। गोरिया, तुम्हारा बॉयफ्रेंड तो बहुत ही फनी दिखता है। एक्चुअली कैनिंग का बॉयफ्रेंड बहुत ही क्रेजी और प्लेबॉय टाइप का है, जो मन में आता है वो बोल देता है, कुछ भी सोच समझ कर नहीं करता। अब कैनिंग उसको थाइम से इंट्रोड्यूस करवाती है। थाइम उसको हेलो कहता है, लेकिन टेस्ला उसे इग्नोर करता है और कहता है, रहने दो रहने दो, इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं, अभी एंजॉय करने के टाइम है, चलो अंदर चलते हैं। वो कैनिंग को लेकर अंदर चला जाता है। थाइम उसके बिहेव से बहुत ही हैरानी में और गुस्से में था, लेकिन सिर्फ कोरिया के लिए वो वहाँ शांत था। गोरिया मन में सोचती है, पता नहीं अब यहाँ क्या होने वाला है, क्योंकि टेस्ला बार बार थाइम को नीचे दिखाने की कोशिश कर रहा था। अब आगे हम देखते हैं चारों जू में एनिमल्स को, बर्ड्स को देख रहे हैं और टेस्ला किसी न किसी तरीके से थाइम को टीज कर रहा है। वो कई बार तो कोरिया को टच करने की कोशिश करता है और थाइम अपना गुस्सा कंट्रोल करते हुए उसे रोकता है। जब वो बर्ड्स के साथ होता है तब टेस्ला वहाँ शोर मचाकर थाइम को परेशान कर देता है। आगे थाइम जब आइसक्रीम खाता है तो वो बहुत ही गुस्से में दिख रहा था। कैनिंग कहती है, गोरिया, मैंने आज तक किसी को भी इतने गुस्से में आइसक्रीम खाते हुए नहीं देखा। अब कोरिया थाइम को सॉफ्ट टॉय दिखाकर उसका मूड ठीक करने की कोशिश करती है। थाइम कहता है, क्या तुम ये टॉय खरीदना चाहती हो? गोरिया कहती है, ये बहुत ही एक्सपेंसिव है, मैं ये नहीं ले सकती। थाइम कहता है, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए पे करूँगा। तभी वहाँ फिर से टेस्ला आ जाता है और उसे टीज करते हुए कहता है, क्या बात है, लगता है तुम्हारे पास बहुत पैसा है, क्यों ना तुम पूरा का पूरा जू ही खरीद लो। थाइम कहता है, बिल्कुल सही, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अब टेस्ला उस पर हंसने लगता है। कैनिंग जानती है कि उसका बॉयफ्रेंड थाइम को कितना छेड़ रहा है और थाइम बस कंट्रोल करे जा रहा है। वो अब अपने बॉयफ्रेंड को वहाँ से लेकर जाने लगती है और कहती है, डॉल्फिन शो स्टार्ट होने वाला है, हम वहाँ जा रहे हैं। उनके जाते ही थाइम आइसक्रीम को मसल देता है और सॉफ्टवेयर पर अपना गुस्सा उतारते हुए कहता है, देखो वो मुझे कितना टीज कर रहा है, क्या वो सच में स्मार्ट है, क्या मैं पागल हूँ, मुझे बताओ। गोरिया उस पर हंसने लगती है और उसे शांत करवाती है। आगे वो रिवर साइड पर आते हैं। वहाँ गोरिया थाइम से टेस्ला के लिए माफ़ी मांगती है और पूछती है, वैसे तुम्हें आज यहाँ घूमकर कैसा लगा? थाइम कहता है, तुम्हें फ्रेंड्स अच्छे से देखकर बनाना चाहिए, जैसे कि मैं तुम्हें फ्रेंड्स चूज करने नहीं आते। वैसे अगर मैं टेस्ला को इग्नोर करूं तो आज का दिन बहुत अच्छा था, मैं आज तक ऐसी जगह नहीं आया था। गोरिया उसे थैंक्स कहती है क्योंकि वो उसके लिए आज इतना शांत है, उसने कोई भी फाइटिंग नहीं की। थाइम कहता है, थैंक्स की ज़रूरत नहीं, मैं तो बस एक अच्छा बॉयफ्रेंड बनने की कोशिश कर रहा हूँ। अब कोरिया कहती है, तुम्हें पता है ना, मैं आज तक तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनने के लिए नहीं मानी हूँ, सो प्लीज़ अपने आप को हर्ट करना बंद करो। थाइम कहता है, मुझे पता है अभी तुम्हारे दिल में मेरे लिए कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे विश्वास है कि एक दिन तुम्हारे दिल में मेरे लिए फीलिंग्स जरूर पैदा होगी और उस दिन मैं तुमसे पूछूंगा कि क्या तुम मुझसे प्यार करती हो, लेकिन अभी नहीं, इसलिए तब तक मैं कोशिश करता रहूंगा और तुम अभी जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन मत करना, मैं तुम्हारे जवाब का वेट करूंगा। अब थाइम और कोरिया साथ में सेल्फी लेते हैं। वे दोनों उस समय बहुत खुश थे।
थाइम बार बार अपने कपड़ों की खुद ही तारीफ़ कर रहा था और कहता है, रैन ने सचमुच मेरे लिए बहुत ही अच्छी ड्रेस चूज़ की है, उसकी चॉइस बहुत अच्छी है। ये सुनकर कोरिया को रैन की याद आने लगती है। अब थाइम कोरिया को उसका फ़ोन लौटाने ही वाला था। जैसे वो कहता है, गोरिया, तुम्हारा फ़ोन। तभी कोरिया कहती है, अरे मुझे माफ़ करना, वो फ़ोन ज़रूर बस में रह गई होगी। थाइम कहता है, क्या सच में? कहीं तुम किसी से मिली तो नहीं थी ना? गोरिया उसे झूठ बोल देती है कि मैं तो सोप से सीधा घर पर गई थी, मैं कहीं भी नहीं रुकी थी और वैसे मेरे लिए दोबारा फ़ोन मत खरीदना, मैं तुम्हें डिस्टर्ब करना नहीं चाहती। ये सब सुनकर तो थाइम का दिल टूट जाता है। वो मन में सोचता है, गोरिया इतना झूठ कैसे बोल सकती है? वो रैन के बारे में क्यों नहीं बता रही? अब वो रेस्टरूम जाने लगता है। वो बस कोरिया के बारे में सोच रहा होता है। रास्ते में टेस्ला अपने फ्रेंड से बात कर रहा था कि कैनिंग तो बहुत भोली भाली और पागल लड़की है, वो मेरे टाइप की नहीं है। मैं उसे कुछ दिनों में ब्रेकअप करने ही वाला हूँ और एक लड़की है जो बहुत ही हॉट है, वो उसकी फ्रेंड कोरिया है। काश मैंने उसे पहले देखा होता, सच में वो बहुत क्यूट है। थाम ये सब बातें वहाँ सुन लेता है। वो बहुत ही गुस्से में था। अब टेस्ला फिर से उसे गुस्सा दिलाते हुए कहता है, चलो एक डील करते हैं, क्या मैं गोरिया को यूज़ कर सकता हूँ? वैसे भी मुझे नहीं लगता तुम मुझसे प्यार करते हो, तुम ज़रूर मेरी तरह ही हो जो इन चीज़ों से खेलता रहता है। वैसे क्या अब मैं गोरिया का बॉयफ्रेंड बन जाऊँ? ये सुनकर तो थाइम का गुस्सा सातवें आसमान पर था। वो अब टेस्ला को नहीं छोड़ता और उससे फाइटिंग करने लगता है। फाइटिंग की आवाज़ सुनकर कोरिया वहाँ जल्दी से जाती है। थाइम टेस्ला को कहता है, तुमने कोरिया के बारे में ये सब कहने की हिम्मत कैसे की? गोरिया सिर्फ़ मेरी है। अब वहाँ कैनिंग और कोरिया पहुँच चुके थे। वो दोनों को फाइटिंग करने से रोकते हैं और कैनिंग टेस्ला को संभालती है। अब थाइम कोरिया को रिवर साइड पर लाता है और उसे टेस्ला की हरकतों के बारे में बताता है। लेकिन कोरिया उल्टा थाइम पर ही चिल्लाने लगती है कि तुम थोड़ी देर भी शांत नहीं रह सकती। टेस्ला तो कुछ भी बोलता रहता है, उसकी तो आदत है दूसरों का मज़ाक बनाने का, लेकिन तुम भी अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकते। थाइम कहता है, तुम्हें क्या लगता है मैं उसकी बातों को सुनता रहता? तुम्हें पता भी है वो किस तरह का इंसान है? अब कोरिया कहती है, मैंने सोचा था कि तुम बदल गए हो, लेकिन तुम अभी भी वही थाइम हो जो हमेशा दूसरों को टॉर्चर करता है, दूसरों को अपना गुलाम समझता है। लेकिन मैं गलत समझती थी, कुछ भी नहीं बदला। मैं ऐसे इंसान से बहुत नफरत करती हूँ जो कुछ भी सॉल्व करने के लिए वॉयलेंस करने लगते हैं, फाइटिंग करने लगते हैं। गोरिया थाइम को संभालने की जगह उसे बहुत डांटती है, उसे बुरा भला बोलती है, जिससे थाइम को बहुत दुख होता है। वो अब कुछ नहीं बोलता और चुपचाप गुस्से में वहाँ से चला जाता है। गोरिया तो थाइम और कैनिंग दोनों के लिए दुखी थी, क्योंकि थाइम अब उससे गुस्सा हो गया और कैनिंग का तो पता नहीं वो अब थाइम के कारण कितना दुखी होगी। अब हम रैन को देखते हैं, जिसके पास कोरियर से किसी ने कुछ भेजा है, वो उसे देख रहा होता है। अब हम कोरिया को देखते हैं जो थाइम के लिए कैनिंग से माफ़ी मांगती है, क्योंकि अब टेस्ला ने कैनिंग से ब्रेकअप कर लिया है। टेस्ला का तो कैनिंग से ब्रेकअप का पहले से ही प्लान था, लेकिन अब सब थाइम को इसका जिम्मेदार समझ रहे हैं। कैनिंग कोरिया से कहती है, कोई बात नहीं, इससे तुम क्यों दुखी हो?
ये सब तो थाइम के कारण हुआ है, चिंता मत करो, मैं थोड़े दिनों में ठीक हो जाऊंगी। कैनिंग ब्रेकअप के कारण बहुत ही दुखी थी और गोरिया भी कैनिंग के लिए बहुत सैड थी। गोरिया की बातें सुनकर उसका ब्रदर पूछता है, क्या सच में थाइम ऐसा है, वो इतना बुरा है? लेकिन गोरिया कोई जवाब नहीं देती। वो सॉफ्टवेयर को थाइम समझकर बार बार पुश करने लगती है, जिससे उस टॉय का पिन उसके हाथ में लग जाता है और उसे हल्की सी चोट लग जाती है। उधर थाइम कोरिया के कारण बहुत ही गुस्से में था। वो गुस्से में वहाँ की चेयर्स को फेंक रहा होता है। ऊपर वाले रूम से टिया थाइम को देख रही होती है। वो उसके लिए थोड़ी दुखी दिख रही थी। केविन मैथस थाइम को संभालने की कोशिश करते हैं और पूछते हैं, तुम कोरिया को मनाने कब जा रहे हो? थाइम कहता है, तुम्हें पता है वो कभी मेरी बात नहीं सुनती, मैंने उसे कितना समझाया, कोई बात नहीं, वो क्या सोचती है, सिर्फ वही गुस्सा कर सकती है, मैं भी अब उससे बात नहीं करूँगा, उसे खुद मुझसे माफ़ी मांगनी होगी। तभी केविन थाइम को पीछे से पुश करता है और उसे पानी में गिरा देता है। केविन मैथस दोनों उस पर बहुत हंस रहे थे। थाइम कहता है, तुमने ये क्यों किया? वे कहते हैं, तुम्हें ठंडा करने के लिए, इतने देर से बस परेशानी में ही दिख रहे हो, वैसे तुम्हें ही कोरिया को मनाना होगा। थाइम कहता है, बिल्कुल नहीं, वो मुझे मनाने आएगी, मैं उसे नहीं मनाऊंगा। अब केविन उसे समझाते हुए कहता है कि थाइम, कई बार हमें सही होने पर भी रिलेशनशिप में झुकना पड़ता है, रिश्तों में दरारें तो आती ही रहती है, प्यार में सही या गलत नहीं देखा जाता। जब हम किसी से प्यार करते हैं तो हमें उसकी सारी गलतियां भूलनी पड़ती है, चाहे तुम उससे कितना ही गुस्सा क्यों ना हो। और कभी भी किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बात करने पर, उसे फेस करने पर ही निकलता है। हर बार साइलेंस हेल्प नहीं करता। दूसरों को समझने के लिए तुम्हें उनसे बात करनी होगी। उधर रैन उस कोरियर के बॉक्स को ओपन करता है जिसमें उसका स्केचबुक होता है। उसमें किसी ने कुछ लिखा था जिसे पढ़कर रैन बहुत इमोशनल हो जाता है। उधर थाइम केविन की बात समझ जाता है। अब मैथस उसे कहता है, भले ही तुम दोनों एक दूसरे से गुस्सा हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते। इससे पहले कि देर हो जाए, जाके गोरिया को मना लो, उससे बात करो। थाइम कहता है, सच में तुम दोनों तो प्यार की स्पीच देने में मास्टर हो, मुझे तो आज पता चला। मैथस कहता है, अब कभी भी कोरिया का कॉल आए तो उसे सॉरी कहना। तभी थाइम का फोन बजने लगता है। केविन उसे कहता है, जल्दी देखो, गोरिया का कॉल आ रहा है। ये सुनकर तो थाइम बहुत ही एक्साइटेड हो जाता है। वो जैसे ही अपना फ़ोन देखता है वो केविन पर गुस्से में आ जाता है, क्योंकि उसके फ़ोन पर कॉल गोरिया का नहीं रैन का था। आगे केविन अपने गर्लफ्रेंड से बात करते हुए थाइम को टीज करने लगता है कि तुम कैसी हो, कहाँ पर हो। अब थाइम भी उनको नहीं छोड़ता, वो अब दोनों को पानी में धक्का दे देता है और खुद भी पानी में कूद जाता है और तीनों वहाँ मस्ती करने लगते हैं। अब टिया गोरिया को मैसेज करती है कि प्लीज़ थाइम से थोड़ा सा प्यार से बात करना, उसके दिल की बात समझने की कोशिश करो। टिया थाइम के लिए थोड़ी चिंता में थी। उधर कोरिया घर पर उदास बैठी थी। आगे अब वो स्कूल में होती है। वहाँ वो देखती है कि F4 का कोई भी मेंबर अभी कैंटीन में नहीं है।
आगे वो देखती है कि सारे स्टूडेंट किसी न्यूज़ की बात कर रहे हैं। वो थोड़ी कंफ्यूज हो जाती है। अब कोरिया टीवी स्क्रीन पर एक न्यूज़ देखती है, जिसे देखते ही वो बहुत शौक थी। वो अब तेज़ी से दौड़ते हुए टेरेस पर जाने लगती है। उधर थाइम केविन मैथस के साथ खेल रहा था। थाइम गोरिया को टेरेस पर जाते हुए देख लेता है। वो गोरिया को आवाज़ लगाता है, लेकिन केविन मैथस उसे रोकते हैं और कहते हैं, तुम्हें गोरिया से प्यार से जाकर बात करनी है, ना कि ऐसे चिल्लाकर। अब जाओ और उसे प्यार से कन्विंस करो। अब थाइम कोरिया से मिलने चला जाता है। केविन मैथस आपस में कहते हैं, पता नहीं अब इन दोनों के बीच क्या होगा। अब केविन अपना फ़ोन चेक करता है, जिसमें वो भी एक न्यूज़ देखता है। न्यूज़ ये था कि मीरा फ्रांस में किसी एक्टर को डेट कर रही है। उन दोनों को साथ में काम करते हुए एक दूसरे से प्यार हो गया। न्यूज़ देखकर तो केविन मैथस भी परेशान हो जाते हैं। वे अब समझ जाते हैं कि रैन फ्रांस से आने के बाद इतना बदला बदला सा क्यों है। वे उसे कॉल करते हैं, लेकिन उसका फ़ोन बंद था। अब हम कोरिया को देखते हैं, वो रैन के पास जाती है। रैन की आँखें रोने के कारण काफ़ी सूज गई थी। वो बहुत ही सैड था। अब कोरिया उसे माफ़ी मांगते हुए कहती है, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। तुम ये सब पहले से जानते थे। मुझे तुम्हें फ्रेंच जाने के लिए नहीं कहना चाहिए था। रैन कहता है, नहीं, तुमने सही किया। ये सब तो एक ना एक दिन पता लगना ही था। गोरिया कहती है, लेकिन मीरा ने तुम्हें रिजेक्ट कर दिया। रैन कहता है, नहीं, पता है तुम्हारे कारण मुझे पता चला कि मीरा मेरे बारे में क्या सोचती है, कैसा फील करती है। हम दोनों ने वहाँ बहुत सी बातें की, अपने दिल की बातें एक दूसरे से शेयर की। सच में वो पल मेरे लिए बहुत खास था। मैं उस समय बहुत खुश था, लेकिन धीरे धीरे मुझे रियलाइज़ हुआ कि वो मुझसे कितनी अलग है। हम दोनों की दुनिया एक जैसी नहीं है। मैं उसकी किसी भी काम में हेल्प नहीं कर पाता था। वो हमेशा अपने सपनों को पूरा करने में लगी रहती थी। मुझे लगा था मैं उसके काफ़ी पास आ चुका हूँ, लेकिन लास्ट में मुझे एहसास हुआ कि सच में उसकी दुनिया और मेरी दुनिया पूरी तरह अलग है। वो बहुत आगे जा चुकी है। सच में किसी ने सही कहा है, अगर आप किसी से बेइंतहा प्यार करते हो तो इसका मतलब ये नहीं कि सच में आपका प्यार आपको मिल जाए, वो आपके लाइफ में आ जाए। प्यार कभी भी एक तरफ़ होने से पूरा नहीं होता। ये कहते हुए रैन बहुत ही इमोशनल हो चुका था और कोरिया भी उसके लिए बहुत दुखी थी। आगे रैन कहता है, मुझे पता चल गया था कि मीरा की लाइफ में कोई और आ चुका है, इसलिए मैंने उसकी लाइफ से बाहर जाने का डिसाइड कर लिया। सच बहुत कड़वा होता है, लेकिन मैं इस बात से खुश हूँ कि मीरा अपनी लाइफ में बहुत खुश है। उसको मुझसे भी अच्छा इंसान मिला है। गोरिया कहती है, क्या पता ये मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है, तुम्हें उसे एक बार बात करनी चाहिए। रैन कहता है, नहीं, इस बार मैं गलत नहीं हूँ। यहाँ हम रैन की डायरी की लास्ट पेज में देखते हैं, जिसमें लिखा था, मुझे उम्मीद है तुम्हारी लाइफ में मुझसे भी ज़्यादा बेटर इंसान आएगा, जो तुमसे बहुत प्यार करेगा। दरअसल फ्रांस में जाने के बाद रैन को एहसास हुआ कि मीरा उसे कितनी अलग है। वो वहाँ देखता है कि मीरा अब किसी और को लाइक करने लगी है और वो हमेशा अपने काम में लगी रहती है और इसीलिए रैन ने मीरा को भूलने का डिसाइड कर लिया। और थाईलैंड आते हुए रैन ने अपना स्केच बुक मीरा के रूम में ही छोड़ दिया था, जिसमें मीरा ने ही ये लिखा था कि तुम्हारी लाइफ में मुझसे भी अच्छा इंसान ज़रूर आएगा। और मीरा ने ये स्केच बुक रैन को कुरियर से भेजा था। अब रैन कोरिया को कहता है, वैसे भी सही हुआ, मैं मीरा के काबिल भी नहीं था, मैं तो पूरा वर्थलेस इंसान हूँ, बिल्कुल बेकार इंसान। रैन का दिल बुरी तरह टूट चुका था, वो बहुत ही हर्ट फील कर रहा था। अब कोरिया उसे डांटते हुए कहती है, तुम ऐसा क्यों कह रहे हो, तुम बेकार नहीं हो, तुम बहुत ही कीमती हो, तुम्हें एक इंसान ने रिजेक्ट कर दिया तो क्या हुआ, तुम अपने आप को वर्थलेस क्यों समझ रहे हो, तुम्हें पता भी है तुम मेरे लिए कितने प्रीशियस हो, अगर उस दिन तुम मेरी हेल्प नहीं करते तो मुझे कौन बचाता, उस दिन मेरे साथ कुछ भी बुरा हो सकता था, अगर तुम नहीं होते तो मैं भी आज नहीं होती। पता है जब मैं तुमसे पहली बार मिली थी तब से आज तक तुम मेरे लिए बहुत ही खास हो। अगर कोई एक इंसान तुम्हें प्यार नहीं करता तो इसका मतलब ये नहीं कि बाकी सब भी तुमसे प्यार नहीं करते। कोई तुम्हें कुछ भी कहे लेकिन तुम मेरे लिए बहुत ही कीमती हो, इसलिए प्लीज तुम ये दोबारा मत कहना कि तुम एक बेकार इंसान हो। कोरिया वहाँ रैन के लिए बहुत रोती है, वो रैन के लिए बहुत दुखी थी। वो अपनी सारी फीलिंग्स वहाँ उसे कह देती है। रैन उसे गले से लगा लेता है और कहता है, वैसे तुम मुझे संभालने आई थी लेकिन मेरे कारण अभी खुद ही रोने लगी। अब रैन उसे संभालता है और चुप कराता है। वहाँ दोनों एक दूसरे को संभाल रहे होते हैं क्योंकि दोनों ही बहुत दुखी हैं। आगे हम थाइम की मॉम को देखते हैं जिनके हाथों में ट्यूलिप फ्लावर होता है। वहाँ उनके मैनेजर उनसे कहते हैं, आपके हाथों में ट्यूलिप फ्लावर, लगता है आप अपना फर्स्ट लव नहीं भूली। उसकी मॉम कहती है, नहीं, सब बस ट्यूलिप फ्लावर के एक ही साइड को देखते हैं कि ये फर्स्ट लव प्यार का सिंबल है, लेकिन तुम्हें ट्यूलिप का दूसरा साइड पता है? अगर प्यार पूरा ना हो, दिल टूट जाए तो क्या होता है? तो ये जेलेसी में, नफरत में और भी डेंजरस बन जाता है। ये प्यार के जुनून में कुछ भी करवा सकता है। एक रात में सब कुछ बदल जाता है और इसीलिए चेंजेस मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। थाइम की मॉम अब कोरिया और थाइम पर कड़ी नजर रख रही थी। उनके पास उनकी पल पल की खबर थी और वो चाहती है इससे पहले कि थाइम कोरिया के प्यार में बहुत आगे चला जाए, वो थाइम को रोक ले, कोरिया को उसे दूर कर दे, क्योंकि प्यार कुछ भी करवा सकता है। उधर हम थाइम को देखते हैं जो टेरेस पर होता है। वो रैन और कोरिया को साथ में देख लेता है। वो बहुत ही जेलस और गुस्से में दिख रहा था। अब पता नहीं थाइम गुस्से में क्या करेगा क्योंकि वो कोरिया को किसी और के साथ नहीं देख सकता। अब आगे क्या होगा नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे।